हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन से हम class 8 science का fifth chapter Coal And Petroleum start करने जा रहे हैं। प्रीवियस सेशंस में हमने class 8 science के 4 चैप्टर्स, जो फर्स्ट 4 चैप्टर्स हैं, उनको हमने कवर किया है। प्रीवियस सेशन में हमने जो हमारा फोर्थ चैप्टर था materials, metals and non metals वाला, वो हमने पूरा फिनिश किया है। उस चैप्टर के सभी टॉपिक्स को हमने समझा, एक्सरसाइज क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया और साथ ही साथ जो इन टेक्स्ट एक्टिविटीज़ हैं उनको भी हमने डिस्कस कर लिया था। तो अब बारी आती है फाइनली एक न्यू चैप्टर को स्टार्ट करने की, जो कि होगा Coal And Petroleum. इस सेशन में हम ये देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि इस चैप्टर के अंडर हमें कवर करने हैं, समझने हैं। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम, अ, अपना fifth chapter Coal And Petroleum start करने वाले हैं। चलो, तो इस चैप्टर की शुरुआत होगी सबसे पहले तो एक वर्ड के साथ, एक टर्म के साथ, जो कि है रिसोर्सेज। क्या बोला मैंने कि इस चैप्टर की शुरुआत हम कैसे करेंगे, एक टर्म के साथ, और वो टर्म कौन सा होगा, रिसोर्सेज। अब रिसोर्सेज से आप क्या समझते हो, what do you mean by the term resource? Detail में तो अभी हम नहीं जाएंगे, जो हमारा नेक्स्ट सेशन होगा, अपकमिंग सेशंस होंगे, वहाँ पे हम, अ, रिसोर्सेज को बहुत डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन अभी के लिए मैं आपको एक जनरल आइडिया दे देती हूँ कि रिसोर्स का मतलब क्या होता है। रिसोर्स मतलब anything in this environment which can be used, है ना। इस एनवायरनमेंट में कोई भी ऐसी चीज़ या सभी ऐसी चीज़ जिसको कि हम यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ायदे के लिए, अपने प्रॉफिट के लिए, उस चीज़ को हम नाम दे देते हैं किसका, रिसोर्स का। रिसोर्स के लिए हम बोलते हैं कि ये एक you know, uh, valuable addition होता है हमारी लाइफ में, या इसको ये भी बोल सकते हो कि जो हमारे रिसोर्सेज होते हैं वो हमारी लाइफ में जो है ना एक वैल्यू ऐड करते हैं। यानी कि अगर एक पर्टिकुलर रिसोर्स नहीं होगा हमारी लाइफ में तो हमारी लाइफ जो है इतनी सिंपल नहीं होगी, कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। तो इस एनवायरनमेंट में वो सभी चीज़ें जिसको कि हम यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ायदे के लिए, अपनी लाइफ में उसको ऐड करके you know एक वैल्यू हम ला सकते हैं, उस हर एक चीज़ को हम नाम दे देते हैं किसका, रिसोर्स का। ठीक है, तो जनरल आइडिया मैंने आपको दे दिया। अब हम हमारा जो नेक्स्ट सेशन होगा उसमें हम रिसोर्स के ऊपर और बात करेंगे। तो चैप्टर की हमारी जो शुरुआत है वो रिसोर्स से ही होगी। अब रिसोर्सेज हमारे पास बहुत सारे होते हैं, तो इन सभी रिसोर्सेज को ब्रॉडली हम दो कैटेगरीज में कैटेगराइज कर देते हैं। एक होते हैं हमारे पास इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज और दूसरे होते हैं हमारे पास एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज। ठीक है, अ, अगर मैं बात करूं इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज की, तो इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज आर दोज जो कि एग्जॉस्ट नहीं होते हैं, है ना, जो ख़त्म नहीं होते हैं। आप उनको कितना भी यूज़ करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, वो कभी भी ख़त्म नहीं होने वाले हैं। और बेस्ट एग्जाम्पल है इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स का सनलाइट या सोलर एनर्जी। ठीक है, सोलर एनर्जी यानी कि सन से मिलने वाली जो ऊर्जा है, जो रोशनी है, उसको आप कितना भी यूज़ कर लो वो कभी भी ख़त्म नहीं होने वाली है। हमारा जो सन है वो millions and billions of years से जो है ना हम तक सनलाइट पहुंचा रहा है, पहुंचाता आया था, अभी भी पहुंचा रहा है और आगे भी कई सालों तक, कई millions and billions of years तक जो है वो हम तक अपनी सनलाइट पहुंचाएगा। तो आप चाहो कितना भी सनलाइट का यूज़ कर लो, सन जो है वो बुरा नहीं मानेगा कि आपने तो आज मेरी एनर्जी का जो है ना ओवर एक्सप्लॉयटेशन किया है, आपने जो है ना मिस यूज़ किया है। ऐसा नहीं है, जितना यूज़ करना चाहो आप सोलर एनर्जी का यूज़ कर सकते हो, वो कभी ख़त्म नहीं होगी। वहीं हमारे पास कुछ ऐसे रिसोर्सेज भी होते हैं जिनको आप बोल सकते हो कि अगर हम लगातार और बहुत ज़्यादा ही you know frequently हम उनको यूज़ करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, तो अल्टीमेटली एक स्टेज ऐसी आएगी जहाँ पे जाकर के वो जो पर्टिकुलर रिसोर्स है वो ख़त्म हो जाएगा। और ऐसा ख़त्म होगा कि शायद जो फ्यूचर जनरेशन्स हैं, जो हमारी आगे आने वाली जो पीढ़ी है, जो प्रोजेनी है, उसको वो रिसोर्स कभी मिले ही ना यूज़ करने के लिए कि हमने तो अपनी लाइफ में जो है ना, हमने तो अपनी जनरेशन में उसको यूज़ कर लिया और इतना किया, इतना ज़्यादा फ्रिक्वेंटली किया कि वो नेक्स्ट जनरेशन तक आते आते वो चीज़ ख़त्म ही हो गई। तो हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन आई है उसको वो चीज़ मिली ही नहीं। बस हम क्या करते हैं, उनकी बातें ही बता पाते हैं कि एक रिसोर्स हमारे पास ऐसा हुआ करता था जिसको हम ऐसे यूज़ करते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब वो आपके पास नहीं है, आप उसे यूज़ नहीं कर सकते हो। और बेस्ट एग्जाम्पल क्या है उसका? पेट्रोलियम, है ना। तो पेट्रोलियम एक ऐसा रिसोर्स है जिसके लिए आप बोल सकते हो कि ऑब्वियस ही बात है, पेट्रोलियम एक ऐसा रिसोर्स है जिसको आज के डेट में हर इंसान जो है यूज़ करता है। हर इंसान के पास you know एक गाड़ी होती है, भले ही जो है ना फोर व्हीलर ना हो लेकिन टू व्हीलर तो होती ही है। तो टू व्हीलर भैया किससे चलते हैं? आप बोल सकते हो कि पेट्रोल से चलेंगे, है ना, डीजल वगैरह से चलेंगे। तो ये जो ऑयल्स हैं हमारे, पेट्रोलियम ऑयल्स जो डीजल वगैरह हैं, ये सब कैसे होते हैं? ये एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज की कैटेगरी में आते हैं। क्योंकि हम सबको पता है कि हमारी जो ह्यूमन पॉपुलेशन है, ये सिर्फ इंडिया की मैं बात नहीं कर रही हूँ, ये पूरे वर्ल्ड की बात कर रही हूँ मैं, कि ये जो ह्यूमन पॉपुलेशन है वो तो हम बोलते हैं कि एवर इंक्रीजिंग है, वो तो बढ़ती ही जानी है, बढ़ती ही जानी है, बढ़ती जानी है। और जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी वैसे वैसे लोगों की जो डिमांड है पेट्रोलियम की और डीजल की, वो भी क्या होगी, बढ़ती जाएगी।
अब, अब बात यह है कि पेट्रोलियम और डीजल वगैरह जो हैं ये हमारे, अ, अर्थ में आप बोल सकते हो कि लिमिटेड क्वांटिटी में है, है ना। ऐसा नहीं है सोलर एनर्जी की तरह नहीं है कि सालों से चलते आ रहे हैं, अभी भी चल रहे हैं और आगे कई सालों तक चलते रहेंगे, ऐसा नहीं है। कोल, अ, पेट्रोलियम वगैरह जो है वो आप बोल सकते हो कि हमारे अर्थ पे लिमिटेड क्वांटिटी में है। तो बहुत ही सोच समझ के, क्योंकि अब एक ऐसी स्टेज आ गई है, बहुत सालों पहले ऐसी स्टेज नहीं थी, लेकिन अब एक ऐसी स्टेज आ गई जहाँ पे हमें बहुत ही सोच समझ के पेट्रोलियम और डीजल वगैरह को या जो हमारे एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज हैं उनको यूज़ करने का टाइम आ गया है, वरना कहीं ऐसा ना हो कि फ्यूचर जनरेशन को, अ, पेट्रोलियम और you know diesel वगैरह मिले ही ना। आपने कई बार जो है ना टीवी वगैरह पे ऐड भी सुना होगा कि एक कार है और ट्रैफिक वगैरह है उसमें, ठीक है ना, बेसिकली ट्रैफिक सिग्नल है, वहाँ पे काफ़ी लंबा जाम लगा हुआ है। तो एक, अ, आप बोल सकते हो कि पापा बैठे हैं, उनके बगल में एक छोटा सा बेटा बैठा है, उनका स्कूल गोइंग बॉय बैठा हुआ है। तो उनका जो बेटा है वो बोलता है कि पापा हम सबको जो है ना, अ, साइकिल यूज़ करना शुरू कर देनी चाहिए। तो उसके पापा बोलते हैं कि क्यों, ऐसा क्यों? तो वो बेटा बोलता है कि जिस हिसाब से आज के टाइम पे जो है ना, अ, पेट्रोल यूज़ हो रहा है, पेट्रोल का जो कंजम्पशन हो रहा है, मुझे नहीं लगता कि आगे आने वाले सालों में जो ना हमें पेट्रोल मिलेगा। तो इससे अच्छा है कि हम अभी से जो है ना अपनी हैबिट्स ऐसी डाल दें कि हम सब क्या करें, साइकिल के ऊपर जाएं, क्योंकि उसमें पेट्रोल या डीजल तो लगता नहीं है। तो उसके फादर को you know cheese realise होती है और फिर वो क्या करते हैं, अपनी कार का जो इंजन है वो बंद कर देते हैं। क्योंकि कई बार आपने देखा होगा, अपने घरों में भी शायद आपने ये चीज़ रियलाइज़ करी होगी, एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर कभी जाम वगैरह लग जाता है, सिग्नल वगैरह आ जाता है, तो हम अपनी गाड़ी को जो है ना स्विच ऑफ नहीं करते, टर्न ऑफ नहीं करते, उसको ऑन ही छोड़ देते हैं। तो इंजन क्या करता है, पेट्रोल डीजल वगैरह जो है ना, अ, उसको यूज़ करता जाता है। तो वहाँ पे हम बोलते हैं कि पेट्रोल और डीजल का, अ, वेस्टेज होती है, ठीक है। तो कुछ इस तरह की चीज़ें हैं जो कि इस चैप्टर के हम में हमको पढ़नी है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे किसके साथ, अच्छा एग्जॉस्टेबल और इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज के बारे में मैंने आपको एक थोड़ी सी नॉलेज दे दी है। डीपली हम पढ़ेंगे इस टॉपिक को अपने अपकमिंग सेशंस में। चलो फिर इसके बाद में हमारे चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक होगा फॉसिल फ्यूल्स का। फॉसिल फ्यूल्स का मतलब क्या है? फॉसिल का मतलब क्या होता है कि जब, अ, मिलियंस ऑफ ईयर्स से जो प्लांट्स और एनिमल्स जो होते हैं, जो उनकी डेड बॉडीज़ होती हैं, जब वो हमारी अर्थ की जो, अ, क्रस्ट होती है, जो अर्थ की जो you know layers होती हैं, उनमें जाकर के वो डिपॉजिट हो जाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है जो डेड प्लांट्स और एनिमल्स की बॉडीज़ होती हैं उनका डिकम्पोजिशन तो होता ही है, है ना। तो ऐसी जब डिकम्पोज्ड बॉडी, अ, अर्थ की लेयर्स में कई सालों तक दबी रह जाती हैं तो वो क्या बन जाती हैं, फॉसिल बन जाती हैं, ठीक है। और इन फॉसिल से, अ, जब आप इन फॉसिल्स को यूज़ करते हो एनर्जी डिराइव करने के लिए, तो वो क्या कहलाते हैं, फॉसिल फ्यूल्स कहलाते हैं। क्या बोला मैंने कि डेड प्लांट्स और एनिमल्स की बॉडीज़ क्या होती हैं, डिकम्पोज होती हैं। तो ये जो डिकम्पोज्ड बॉडीज़ हैं डेड प्लांट्स और एनिमल्स की, ये हमारी अर्थ की जो लेयर्स होती हैं उनमें जाकर के आप बोल सकते हो कि दबती जाती हैं और उसके अंदर जली जाती हैं, ठीक है। और ये कई सालों पुरानी होती है, ये नहीं कि एक या दो साल, मिलियंस ऑफ ईयर्स पुरानी होती हैं ये चीज़ें। तो जो डिकम्पोज बॉडीज़ होती हैं वो और फर्दर डिकम्पोज होती हैं और जो डिकम्पोज प्रोडक्ट निकल के आता है उसको हम कहते हैं फॉसिल। उस फॉसिल को हम यूज़ करते हैं अपने पर्पज़ के लिए। क्या पर्पज़ हो सकता है हमारा? एनर्जी, ठीक है, एनर्जी को डिराइव करने के लिए। तो ऐसी चीज़ें, ऐसे फॉसिल्स जिससे हम एनर्जी डिराइव करते हैं उन्हें हम कहते हैं फॉसिल फ्यूल। फ्यूल क्या होता है भाई? फ्यूल कोई भी सब्सटेंस है जिससे कि आप क्या करो, एनर्जी डिराइव करो। हमारे पास एलपीजी होता है, एलपीजी गैस सिलेंडर, वो भी क्या है, एक फ्यूल है। क्यों? क्योंकि उससे हम हीट डिराइव करते हैं। हमारे पास लकड़ी है, लकड़ी भी क्या है, एक फ्यूल है। क्यों? क्योंकि उसको जला करके उससे हम एनर्जी ऑब्टेन करते हैं। तो कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे आप एनर्जी डिराइव कर सको वो क्या कहलाता है, फ्यूल कहलाता है। हमारी बॉडी में भी तो एक फ्यूल होता है भाई। हमारी जो बॉडी है, हमारी बॉडी भी एक मशीन ही है। इस मशीन को भी क्या चाहिए है, फ्यूल की रिक्वायरमेंट होती है। क्या रिक्वायरमेंट पड़ती है फ्यूल की? भाई हमको डेली बेसिस पे इतने काम जो करने पड़ते हैं, हमको खेलना पड़ता है, हमको पढ़ाई करना पड़ता है, हमको इंस्टाग्राम चलाना पड़ता है, हमको फेसबुक चलाना पड़ता है, हमको रील्स बनाने पड़ते हैं। तो इतने सारे काम करने के लिए एनर्जी चाहिए है कि नहीं चाहिए है? ये एनर्जी कहाँ से मिलती है? खाने से मिलती है। तो हमारे लिए एनर्जी या बोल सकते हो कि फ्यूल क्या हो सकता है, हमारा फूड। जो भी हम खाते पीते हैं वही क्या है, हमारी बॉडी का एक फ्यूल है। क्यों? क्योंकि जब उन चीज़ों को हम खाएंगे पिएंगे, हमारी बॉडी में उनका डाइजेशन होगा, डाइजेशन के बाद अब्जॉर्प्शन होगा, असिमिलेशन होगा और उससे क्या निकलेगी, एनर्जी मिलेगी और इसी एनर्जी को हम यूटिलाइज कर सकते हैं। तो फॉसिल का मतलब समझ में आया। फ्यूल का मतलब क्या कि कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी ऑब्टेन कर सको या एनर्जी डिराइव कर सको, उसे हम कहते हैं फ्यूल। तो जब हम फॉसिल से फ्यूल आप बोल सकते हो कि डिराइव करते हैं तो उन्हें हम कहते हैं फॉसिल फ्यूल्स। ठीक है, तो इस चैप्टर में हमको तीन फ्यूल्स के बारे में बात करनी है। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, कोल की, यानी कि कोयले की। ठीक है ना, कोल अगर देखा जाए तो पहले के ज़माने में, एंशिएंट टाइम्स में कोल जो है ना बहुत ज़्यादा ही एक्सटेंसिवली यूज़ होता था। हर कहीं कोल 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 को जो है ना एज अ फ्यूल को जो है फ्यूल के तरह इसको यूज़ किया जाता था। इनफैक्ट पुराने ज़माने में जो ट्रेन चलती थी, आपने देखा होगा कि वो स्टीम इंजन वाली होती थी, स्टीम से चलती थी। तो वो जो स्टीम है वो कैसे बनती थी, कोयले को जला करके ही बनती थी। तो हर कहीं, हर किसी इंडस्ट्री में, हर किसी फैक्ट्री में, हर किसी ट्रांसपोर्ट में जो है ना कोल का यूज़ किया जाता था एज अ फ्यूल। ठीक है, आज के टाइम पे फ्यूल का जो कंजम्पशन है या जो उसका जो यूटिलाइजेशन है वो थोड़ा सा कम हो गया है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं, चीज़ें मॉडर्नाइज हो गई हैं, हमारे पास you know ऐसी मशीन्स आ गई हैं जिसमें हम कुछ और भी फ्यूल्स को यूज़ कर सकते हैं। तो कोल का अब जो यूज़ है वो थोड़ा थोड़ा हम बोलते हैं कि कम होता जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल अब यूज़ होता ही नहीं है कोल, होता है लेकिन काफ़ी कम होता है। तो हम क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले कोल का फॉर्मेशन पढ़ेंगे कि कोल एग्जैक्टली आया कहाँ से है, कैसे बनता है कोल। इसके अलावा कोल के हम कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर बात करेंगे। हम बात करेंगे कोल गैस के ऊपर, कोल तार के ऊपर और कोक के ऊपर। ठीक है, तो कोल का फॉर्मेशन, कोल के ये तीन प्रोडक्ट्स हमें पढ़ने हैं। इसके अलावा हमको बात करनी है अपने सेकेंड फ्यूल की, जो कि होगा क्या, पेट्रोलियम। ठीक है, पेट्रोलियम के ऊपर हम बात करेंगे कि ये कहाँ मिलता है, इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ, कहाँ से पेट्रोल बनता है, वो सब हम सीखेंगे। इसके बाद में इसकी इसका एक्सट्रैक्शन कैसे होता है, कैसे इनको निकाला जाता है, कैसे जो है ना इनको रिफाइन किया जाता है। हमारी गाड़ियों में जो पेट्रोल वगैरह डलता है ना, वो रिफाइंड पेट्रोल होता है, है ना। क्यों? क्योंकि जब इसको बनाया जाता है, जब इसको you know earth crust, ये सब चीज़ें, कोल ले लो, कोल ले लो, पेट्रोलियम ले लो या कोई और फ्यूल ले लो, जैसे कि नेचुरल गैस वगैरह, ये सब कहाँ बनते हैं? ये हमारे अर्थ क्रस्ट में यानी कि ज़मीन के नीचे ही बनते हैं, ठीक है। तो अर्थ क्रस्ट के नीचे ये कैसे इनका फॉर्मेशन होता है वो हम सीखेंगे। फिर इनको जो है ना अर्थ से कैसे बाहर निकाला जाता है वो आएगा कहाँ, एक्सट्रैक्शन की के टॉपिक में। इसके अलावा जो हम आज के डेट में पेट्रोल वगैरह यूज़ करते हैं उन, उसको हम रिफाइंड पेट्रोल के फॉर्म में यूज़ करते हैं। तो पेट्रोल की जो रिफाइनिंग है, है ना, वो कैसे होती है वो हम देख, देखेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कुछ यूजेस की। फिर नेक्स्ट फ्यूल की हम बात करेंगे जो कि होगा हमारा नेचुरल गैस। तो नेचुरल गैस के एडवांटेजेस क्या हैं, कैसे ये फॉर्मेशन होता है इसका, वो भी हम पढ़ेंगे। यूजेस क्या क्या हैं इसके वो भी हम देखेंगे। फिर अल्टीमेटली हमारी गाड़ी पहुंचेगी कहाँ, पेट्रोकेमिकल्स के ऊपर। पेट्रोकेमिकल्स ये वर्ड हमने पहले भी कहीं सुना है क्या? हाँ सुना है। जब हम बात कर रहे थे अपने चैप्टर नंबर थ्री की सिंथेटिक फाइबर्स एंड प्लास्टिक्स की, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि हमारे जो प्लास्टिक प्रोडक्ट्स होते हैं, हमारे जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं, उनको बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल लगता है वो रॉ मटेरियल कहाँ से आता है, मोनोमर्स कहाँ से आते हैं, पेट्रोकेमिकल से ही बनाए जाते हैं। कोल, वाटर, ऑयल, इन सबसे ही सिंथेटिक फाइबर्स को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल है वो सिंथेसाइज किए जाते हैं। इसके अलावा पेट्रोकेमिकल्स में हम पढ़ेंगे energy sources are limited, how to save petrol and diesel, कैसे बचाएं पेट्रोल और डीजल को, वो सारी बातें हम करेंगे। और फिर फाइनली एक्सरसाइज क्वेश्चंस और जो इन टेक्स्ट एक्टिविटीज़ वगैरह जो होंगी इस चैप्टर में वो भी हम कर लेंगे डिस्कस, ठीक है। तो आज के सेशन में आ, हमने वो वाले टॉपिक्स देखे हैं जो कि इस चैप्टर के अंडर हमें कवर करना है। तो ये जो चैप्टर है, जैसे कि आपको समझ में आ ही रहा होगा इंट्रोडक्शन से कि बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, छोटा सा चैप्टर है और इंटरेस्टिंग भी है, है ना, क्योंकि इस चैप्टर में वो सारी चीज़ें हैं जो कि आप हमेशा देखते हो। इसके पहले जैसे कि हमने बात करी थी मेटल्स एंड नॉन मेटल्स की, तो बहुत सारे मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के बारे में हमें पता नहीं भी था, है ना। हमने सल्फर नहीं देखा, हमने फॉस्फोरस नहीं देखा, लेकिन इस चैप्टर में जो भी चीज़ें, जिस भी, जिन भी चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे, कहीं ना कहीं वो चीज़ें आपने ज़रूर देखी होंगी, तो आपको जो है इंटरेस्ट भी आएगा। तो टॉपिक्स हमने देख ली कि कौन-कौन से टॉपिक्स हमें इस चैप्टर के अंडर कवर करने हैं। और जो हमारा अपकमिंग सेशन होगा, जो हमारा नेक्स्ट सेशन होगा, उसमें हम बात करेंगे रिसोर्सेज के ऊपर और आसान शब्दों में आपको समझाने की मैं कोशिश करूंगी कि रिसोर्सेज एक्चुअली क्या होते हैं और हम जो रिसोर्सेज का क्लासिफिकेशन है एग्जॉस्टेबल और इनएग्जॉस्टेबल वाला, वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गई बात इस सेशन की। अब सुन लो एक और काम की बात। काम की बात यह है कि कई बच्चों की you know एक कंप्लेन आती है कि मैम यूट्यूब पे जो वीडियोस हैं ना वो हमको अवेलेबल नहीं हो रहे हैं और प्लेलिस्ट में जो है ना दिखा नहीं रहा है, या प्लेलिस्ट में अगर वीडियोस हैं भी तो वो सीक्वेंस में अरेंज्ड नहीं है, हमको वीडियोस सीक्वेंस में चाहिए हैं, समझ में नहीं आ रहा है क्या करें क्या ना करें। तो इन सभी समस्याओं का केवल एक ही समाधान है, इन सभी प्रॉब्लम्स का एक सोल्यूशन ये भी है कि आप जो है हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम, उसको आप विज़िट कर सकते हैं। कैसे आप उस वेबसाइट को विज़िट करोगे, कहाँ पे आपको कौन-कौन से you know chapters मिलेंगे, कैसे आपको एक्सेस मिलेगी वो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन कर देती हूँ, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली जाना है गूगल के ऊपर। गूगल के ऊपर पे आपको टाइप करना है क्या, magnet brains डॉट कॉम, ठीक है। Magnet brains डॉट कॉम के ऊपर आपको जाना है और यहाँ से आपको हमारी जो वेबसाइट है magnet brains free online courses, video tutorials वगैरह, इस पर आपको जाके क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम की, वो आपके सामने खुल जाएगी। और आप जब नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको जो है अलग-अलग क्लासेस के जो भी वीडियो लेक्चर्स हैं वो आपको दिख जाएंगे, है ना। क्लास ट्वेल्थ है, क्लास इलेवेंथ है, क्लास टेंथ है, क्लास नाइन्थ है। सपोज हम जाते हैं किसके ऊपर, क्लास नाइन्थ के ऊपर, ठीक है। तो क्लास नाइन्थ में हमने साइंस पढ़ा है, हमने फिजिक्स देखा है, केमिस्ट्री देखा है। सपोज आपको कोई सा बायोलॉजी का चैप्टर देखना है, ठीक है, तो आप कहाँ क्लिक करोगे, आप मेरी जो फोटो आपको दिखाई दे रही होगी, जो थंबनेल आपको दिखाई दे रहा होगा, आप उस पर क्लिक करोगे। वॉच now पे अगर जाओगे तो जो फर्स्ट वीडियो होगा बायोलॉजी का आपको वो देखेगा। अच्छी बात यह है कि आप जो है थंबनेल पे क्लिक कर दो, वीडियो पे क्लिक कर दो, फोटो पे, तो आपके पास जो भी वीडियो लेक्चर्स हमने बनाए हैं वो सभी के सभी एक साथ आपको अवेलेबल हो जाएंगे, है ना। और नीचे आप जाओगे तो आपको देखेगा कि चैप्टर वन है हमारे पास, the fundamental unit of life का। चैप्टर वाइज आपको सभी जो है लेक्चर्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो आपको जो भी समस्याएं आ रही, जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं यूट्यूब की प्लेलिस्ट को you know ढूंढने के लिए, या वीडियोस नहीं मिल रहे हैं या सीक्वेंस में नहीं है, यहाँ पे आपकी सभी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन सामने निकल करके आ जाएगा। यहाँ पे आपको हर एक चैप्टर में जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी टॉपिक्स हैं, ठीक है, वो सभी आपको प्रॉपरली एक सीक्वेंस में अरेंज्ड मिलेंगे। तो आपके लिए उनको हो-, देखना होगा काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट। तो प्रॉब्लम का सोल्यूशन समझ में आ गया सभी को। तो आज के सेशन को हम यहीं एंड करते हैं। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में हम इस चैप्टर का अपना फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे रिसोर्सेज के साथ एंड टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज के साथ। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम, उसे विजिट कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं प्रॉपरली प्लेलिस्ट में अरेंज्ड, और साथ ही साथ आपको सभी चैप्टर्स के वहाँ पे होंगे नोट्स भी available. So do visit our official website magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching. Hello everyone, आज के इस सेशन में हम अपने चैप्टर Coal And Petroleum का फर्स्ट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, एंड that is resources. साथ ही साथ आज के इस सेशन में हम टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज के बारे में भी पढ़ेंगे। प्रीवियस सेशन में मैंने आपको बताया था कि हमारे पास कई सारे रिसोर्सेज होते हैं और उन सभी रिसोर्सेज को हम ब्रॉडली दो कैटेगरीज में कैटेगराइज करते हैं, exhaustible resources and inexhaustible resources. तो एग्जैक्टली रिसोर्सेज क्या होते हैं और इनके ये टाइप्स हमें क्या बताते हैं, ये सारी बातें हम करेंगे डिस्कस आज के इस सेशन में। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन। और सेशन को हम स्टार्ट कर रहे हैं हम एक मेजर टर्म के साथ, हमारे इस चैप्टर के मेजर टर्म के साथ, जो कि है रिसोर्सेज। अब रिसोर्सेज मैंने आपको प्रीवियस सेशन में जो हमारा इंट्रोडक्शन वाला सेशन था वहाँ पे मैंने आपको डिटेल में तो नहीं समझाया था रिसोर्सेज, लेकिन मैंने आपको एक जनरल आइडिया दिया था कि रिसोर्सेज क्या होते हैं। वहाँ पे मैंने आपको बताया था एक you know basic definition हो सकती है रिसोर्सेज की कि anything in this environment which can be used. इस एनवायरनमेंट में हर एक चीज़ जिसको कि हम यूज़ कर सकते हैं वो क्या कहलाएगी, वो क्या कहलाई जाएगी, एक रिसोर्स कहलाई जाएगी, है ना। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर आप किसी भी चीज़ को यूज़ करते हो तो उसमें आपका ही कोई फ़ायदा होता है, है ना, आपका ही कुछ बेनिफिट होता है, तभी उस चीज़ को जा कर के आप यूज़ करते हो, है ना। तो रिसोर्स के लिए हम बोल सकते हैं कि anything which can be used, या आप बोल सकते हो कि उसको आप यूटिलाइज कर सकते हो, उसको हम नाम दे देते हैं किसका, रिसोर्स का। एक पॉइंट और है कि आप जितनी बुक्स देखोगे ना उतनी बुक्स में आपको रिसोर्सेज की अलग-अलग डेफिनेशन दी रहेगी। तो आज के इस सेशन में हम रिसोर्सेज को समझने की कोशिश करते हैं कुछ you know अलग-अलग डेफिनेशंस के थ्रू। जैसे कि एक डेफिनेशन मैंने आपको बता दी, अब दूसरी डेफिनेशन ये भी हो सकती है कि रिसोर्सेज क्या होते हैं, हमारी लाइफ में एक वैल्यूएबल एडिशन होते हैं, या ये भी आप बोल सकते हो कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो हमारी लाइफ में एक वैल्यू ऐड करते हैं। हर एक रिसोर्स की हमारी लाइफ में क्या होती है, एक वैल्यू होती है, और अगर वो रिसोर्स हमारी लाइफ में नहीं रहेगा तो आप बोल सकते हो कि हमारी जो लाइफ है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। ठीक है, तो एक काम करते हैं, रिसोर्सेज की हमने तीन चार डेफिनेशन अभी देख ली है ना। अब हटाओ इन डेफिनेशंस को, हम जो है एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली रिसोर्सेज हमारे क्या होते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल हम लेते हैं प्लांट्स और ट्रीज का। ठीक है, प्लांट और ट्रीज को भी हम क्या बोलते हैं कि ये एक रिसोर्स है। कैसे रिसोर्स है, मैंने आपको क्या समझाया अभी अभी, रिसोर्सेज क्या होते हैं, कोई भी एनवायरनमेंट में ऐसी चीज़ जिसको कि आप यूज़ कर सकते हो, जो कि आपके लाइफ में एक वैल्यू ऐड करे, जिनके बिना आपकी लाइफ क्या हो जाए, कॉम्प्लिकेटेड हो जाए, वही क्या कहलाता है, रिसोर्स कहलाता है। तो अब मैं बोल रही हूँ कि हमारे जो प्लांट्स और ट्रीज होते हैं ये क्या है, एक रिसोर्स है। कैसे रिसोर्स है, याद करो class 8 science में ही अभी तक हमने फर्स्ट फोर चैप्टर्स कवर करे हैं ना, तो इन चैप्टर्स में अभी तक हमने प्लांट्स और ट्रीज हमारी लाइफ में क्या सिग्निफिकेंस रखते हैं, कहीं ना कहीं हमने इन फर्स्ट फोर चैप्टर्स में ज़रूर पढ़ा है। जैसे कि हमारा जो फर्स्ट चैप्टर था क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट वाला, वहाँ पे हमने देखा था कि एग्रीकल्चर कैसे होता है, कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस इन्वॉल्व होती हैं एग्रीकल्चर में, उन सभी प्रैक्टिसेस के ऊपर हमने बात करी थी। उस चैप्टर में हमने सीखा था कि जो भी हम फूड वेराइटीज़ आज की डेट में इंजॉय करते हो, चाहे वो फ्रूट्स हो, चाहे वो you know vegetables हो, चाहे वो अनाज हो, चाहे वो दालें हो, ये सब कहाँ से आते हैं? वैरायटी ऑफ फूड आइटम्स हमारे खेतों से ही निकल के आते हैं, हमारे क्रॉप प्लांट से ही आते हैं, है ना। जो भी हमारे जिस भी कंट्री में आप रह रहे हो, जिस भी स्टेट में आप रह रहे हो, वहाँ का एक स्टेपल फूड होता है। जैसे कि कहीं गेहूँ होता है तो गेहूँ कहाँ से मिलेगा? खेत से मिलेगा, क्रॉप प्लांट से मिलेगा, गेहूं के पौधे से मिलेगा। चावल कहाँ से मिलेगा? चावल के पौधों से मिलेगा। जो भी आप टाइप के, अलग अलग टाइप के जो भी आप फ्रूट्स खाते हो, वेजिटेबल्स खाते हो, ये सब कहाँ से मिलते हैं? ये सब आपको पेड़ पौधों से ही तो मिलते हैं। और हम सबको पता है कि जो भी वैरायटी हम फूड आइटम्स की खाते हैं वो हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि you know हमें वैरायटी खाना पसंद है इसीलिए हम अलग-अलग वैरायटी के फूड आइटम्स खाते हैं, ऐसा नहीं है। उन वैरायटीज़ की रिक्वायरमेंट होती है हमारी बॉडी में। क्यों? क्योंकि हमारी जो ह्यूमन बींग्स की जो बॉडी है, जो एनिमल्स की बॉडी है, वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती है। हमें अलग-अलग न्यूट्रिएंट्स चाहिए, हमें कार्बोहाइड्रेट्स चाहिए, हमें प्रोटीन भी चाहिए, हमें फैट्स भी चाहिए है, हमें विटामिन्स भी चाहिए, हमें मिनरल्स भी चाहिए। तो कभी हमने सोचा कि आज के बाद हम सिर्फ और सिर्फ चावल खाएंगे, तो चावल से तो आपको क्या मिलने वाला है? सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स मिलेगा। इसके अलावा जो प्रोटीन चाहिए है, इसके अलावा जो मिनरल्स चाहिए, जो विटामिन्स चाहिए, वो सब आपको कहाँ से मिलेंगे? उन सब, वो सब चीज़ें अगर आपने नहीं ली तो बॉडी में डेफिशिएंसी हो जाएगी। डेफिशिएंसी के कारण क्या होगा? बॉडी कमज़ोर पड़ जाएगी, डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और सप्लीमेंट और टॉनिक जो है ना लेने पड़ेंगे। तो चीज़ें कितनी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी। क्यों हो जाएंगी? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, प्रॉपर डाइट नहीं ले रहे हैं। तो कंक्लूजन क्या निकला कि जो भी हम फूड वैरायटीज़ आज के डेट में एंजॉय करते हैं वो सब हमें कहाँ से मिलते हैं? पेड़ पौधों से ही मिलते हैं। इसके अलावा ये बात हुई किसकी? ह्यूमन बींग्स की। और ऐसा नहीं है कि ह्यूमन बींग्स ही केवल डिपेंडेंट होते हैं अपने फूड के लिए पेड़ या पौधों के ऊपर। जितने भी एनिमल्स आपको दिखाई दे रहे हो, चाहे वो प्राइमरी कंज्यूमर्स हो यानी कि हर्बीवोर्स हो, या वो सेकेंडरी कंज्यूमर्स हो मतलब कि कार्निवोर्स हो, सब प्लांट पे डिपेंडेंट होते हैं अपने फूड के लिए। क्यों? क्योंकि हमारे जो हर्बीवोर्स होते हैं, जैसे कि गाय भैंस हो गई है ना, और बकरी वगैरह हो गई, वो सब क्या करते हैं? प्लांट्स को खाते हैं, गाजर घास वगैरह ही तो खाते हैं वो। और इसके बाद में अपना आप बोल सकते हो कि सर्वाइवल वो करते हैं। अब हर्बीवोर्स को कौन खाते हैं? कार्निवोर्स खाते हैं। अब आप खुद ही सोचो, अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो हर्बीवोर्स नहीं होंगे, और अगर हर्बीवोर्स नहीं होंगे तो हमारे कार्निवोर्स कहाँ जाएंगे? वो भी नहीं रहेंगे इस दुनिया में। तो हर एक जानवर के लिए, चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो, चाहे वो कोई you know herbivore हो, या फिर वो कोई सेकेंडरी कंज्यूमर कार्निवोर हो, सभी लोग अपने जो प्राइमरी कंज्यूमर्स हैं, जो प्लांट्स और ट्रीज़ हैं, उन्हीं के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं फूड के लिए, अपनी बॉडी की जो एनर्जी है उसके लिए। ये तो बात हुई किसकी? खाने पीने की। इसके अलावा हम सब लोग ब्रीदिंग करते हैं कि नहीं करते, रेस्पिरेशन करते हैं कि नहीं करते हैं? हमारे लिए सांस लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हम जब सांस लेते हैं तो हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं। अब सवाल यह है कि ऑक्सीजन कहाँ से आई है? ये ऑक्सीजन आई है हमारे पेड़ और पौधों से ही।
एक सर्वे हुआ था जिसके अकॉर्डिंग ये बोला गया था कि जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट है, ये अमेज़न रेन फॉरेस्ट बेसिकली इस पूरे अर्थ पे जितना भी you know oxygen का अमाउंट है या जहाँ से भी इस पूरे प्लेनेट अर्थ पे ऑक्सीजन की सप्लाई होती है, इस पूरे ऑक्सीजन की सप्लाई में जो 20 परसेंट पार्ट है ना, वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ से आता है? अमेज़न रेन फॉरेस्ट से ही आता है। यानी कि Amazon rain forest oxygen produce करता है और कितनी करता है, जितनी भी इस प्लेनेट अर्थ पे प्रेजेंट है ना, उसका 20 परसेंट सिर्फ और सिर्फ अमेज़न रेन फॉरेस्ट ही प्रोड्यूस कर देता है। तो आप समझ सकते हो कि भाई अमेज़न रेन फॉरेस्ट मतलब क्या? जंगल है ना। जंगल में क्या होते हैं? पेड़ होते हैं, पौधे होते हैं। तो ये पेड़ पौधे मिलकर ही क्या करते हैं, 20% ऑक्सीजन जितनी हमारे प्लेनेट अर्थ में है वो आप बोल सकते हो कि सप्लाई कर देते हैं, प्रोड्यूस कर देते हैं। तो ये जो ऑक्सीजन आ रही है ये कहाँ से आ रही है? ये आ रही है हमारे प्लांट्स और ट्रीज वगैरह से, ठीक है। जो कार्बन डाइऑक्साइड हम एक्सहेल करते हैं ब्रीदिंग के दौरान, वो कहाँ जाती है? वो हमारे प्लांट्स और ट्रीज ही जो है ना ले लेते हैं, क्योंकि उनको कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत है अपनी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के लिए। तो वो जो है हमारी कार्बन डाइऑक्साइड ले लेंगे और हमें ऑक्सीजन दे देंगे। इसके अलावा हमने प्रीवियस चैप्टर्स में हमने बात करी है कि किस तरीके से एनिमल्स जो हैं प्रोटीन के लिए डिपेंडेंट होते हैं प्लांट्स के ऊपर, क्योंकि एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है लेकिन उसको हम फिक्स नहीं कर सकते। हम अगर नाइट्रोजन को फिक्स नहीं करेंगे तो अमीनो एसिड्स नहीं बनेंगे, अमीनो एसिड्स नहीं बनेंगे तो प्रोटीन्स नहीं बनेंगे। तो ये एक जिम्मेदारी भी किसकी होती है? प्लांट्स की होती है। प्लांट्स ही नाइट्रोजन को फिक्स करके अमीनो एसिड्स बनाएंगे, प्रोटीन बनाएंगे और इन्हीं प्रोटीन को फिर हम खाएंगे, सेकेंडरी कंज्यूमर्स खाएंगे, प्राइमरी कंज्यूमर्स खाएंगे और ये जो फूड चेन है, जो प्रोटीन की जो साइकिल चल रही है वो चलती रहती है। तो कुल मिलाकर के प्लांट्स और प्लांट्स भी क्या हो गए हमारे लिए, एक रिसोर्स हो गए। अलग अलग तरीकों से इनको हम यूज़ कर रहे हैं, कभी खाने के लिए, कभी आप बोल सकते हो कि ऑक्सीजन के लिए, या कभी कभी लकड़ी है ना, लकड़ी भी क्या होती है, एक फ्यूल होती है। आज के टाइम पे लकड़ी का यूज़ वैसे कम हो गया है, कम मतलब ऐसे कि फर्नीचर वगैरह ही बनाए जाते हैं, लेकिन पहले के ज़माने में हर घर में लकड़ी यूज़ होती थी। क्यों? क्योंकि हर घर में चूल्हा होता था। उस ज़माने पे इंडक्शन या एलपीजी गैस सिलेंडर नहीं होते थे, गैस कनेक्शंस नहीं होते थे, वहाँ पे चूल्हे होते थे और चूल्हे को जलाने के लिए, ऑपरेट करने के लिए लकड़ी को ही जलाया जाता था। तो हर एक घर में जो है लकड़ी होती ही होती थी, ठीक है। तो वुड कहाँ से मिल रही है? फ्यूल की तरह हम यूज़ कर रहे हैं लकड़ी को, जो कि कहाँ से मिल रहा है? ट्री से मिल रहा है। तो प्लांट हमारे लिए क्या हो गए, ट्रीज हमारे लिए क्या हो गए, एक रिसोर्स हो गए। अगर ये नहीं होंगे हमारी लाइफ में तो हमारी लाइफ कॉम्प्लिकेटेड होगी या नहीं होगी? डेफिनेटली होगी। चलो अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट रिसोर्स के ऊपर, नेक्स्ट एग्जाम्पल के ऊपर, जो कि है एनिमल्स। हमारे लिए एनिमल्स भी क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि एनिमल से जो मिलने वाले जो उनके प्रोडक्ट्स होते हैं, अगर मैं बात करूं दूध की, अगर मैं बात करूं एग्स की, अगर मैं बात करूं चिकन की, मीट की, तो ये सब ह्यूमन पॉपुलेशन में रिक्वायर्ड है या नहीं है? बिल्कुल है भाई। जो दूध की अगर मैं बात करूं तो एक छः महीने का जो बच्चा होता है उसको तब छः महीने की एज से ही जो है ना उसको गाय का दूध पिलाना शुरू कर दिया जाता है, ठीक है। तो हर एक एज ग्रुप के लिए मिल्क इंपॉर्टेंट है और ये कहाँ से आता है? एनिमल से ही ऑब्टेन किया जाता है। इंडिया में देखा जाता है वैसे तो कि आ, जो भी उस पर्टिकुलर स्टेट के जो भी डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं उनसे मिल्क ऑब्टेन किया जाता है, है ना। आ, कुछ स्टेट्स में हम बोलते हैं कि भैंसों का और जो गाय है उनका दूध चलता है। कुछ स्टेट्स में हम बोलते हैं जैसे कि you know Saudi Arabia वगैरह जो है वहाँ पे जो ऊँट है वहाँ पे ऊँट वगैरह ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पे ऊँट का दूध जो है ना चलता है। गोट मिल्क भी जो है ना कुछ लोग प्रेफर करते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स की जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है। पॉपुलेशन बढ़ रही है तो डिमांड भी बढ़ेगी, नेचुरल सी बात है। तो एनिमल्स भी क्या हुए, हमारे लिए एक रिसोर्स हुए कि नहीं हुए, उनको हम यूज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं अलग अलग चीज़ों के लिए। पहले के ज़माने में तो उनको हमने पढ़ा है ना फर्स्ट चैप्टर में क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट में कि कैसे ड्रॉट एनिमल्स के फॉर्म में हम यूज़ करते थे, इरीगेशन के लिए या ट्रांसपोर्ट के लिए हम ड्रॉट एनिमल्स का यूज़ करते थे, ठीक है। तो हमारे लिए प्लांट्स क्या हो गए हैं, एक रिसोर्स हो गए हैं। एनिमल्स क्या हो गए हैं, एक रिसोर्स हो गए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे हमारे मेटल्स की, मेटल्स में हमारे पास कॉपर है, ब्रोंज है, है ना, हमारे पास सिल्वर है, गोल्ड है, प्लेटिनम है। ये सब क्या है, ये सब हमारे लिए एक रिसोर्स की तरह काम करते हैं। ये सब हमारे लिए रिसोर्स हैं। क्यों रिसोर्स हैं? क्योंकि इनको हम यूज़ करते हैं ना अपनी लाइफ में किसी ना किसी किसी फॉर्म में। अगर गोल्ड या सिल्वर नहीं होंगे तो हमारी ज्वेलरीज कैसे बनेंगी? अगर कॉपर या एल्यूमिनियम नहीं होंगे तो फिर हमारे घरों की जो इलेक्ट्रिकल वायरिंग्स हैं वो कैसे बनेंगी? अगर आयरन नहीं होगा तो बड़े बड़े जो लोहे के ब्रिज बनाए जाते हैं वो कैसे बनेंगे? तो कोई भी ऐसी चीज़ जिसको कि आप अपने पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हो, अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर सकते हो, जिसकी एक यूटिलिटी होती है आपकी लाइफ में, जो कि एक वैल्यू ऐड करता है आपकी लाइफ में, उसको आप नाम दे देते हो किसका, रिसोर्स का। अब ऐसे तो बहुत सारे रिसोर्सेज हो सकते हैं ना, जैसे कि सनलाइट, सनलाइट भी हम यूज़ करते हैं, वो भी एक रिसोर्स है। पानी, पानी तो एक मेजर रिसोर्स है हमारे लिए। हवा भी क्या है, एक रिसोर्स है हमारे लिए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि anything in this environment which can be used is termed as a resource. इस एनवायरनमेंट में कोई भी ऐसी चीज़ जिसको कि आप यूज़ कर रहे हो वो आपके लिए क्या होगा, एक रिसोर्स होगा, उसको आप एक रिसोर्स का नाम दोगे। क्लियर हुई इतनी बात? चलो अब in our everyday life we use a large number of materials for our basic needs. हमारा, हम अपनी बेसिक नीड्स के लिए कई सारी चीज़ों को यूज़ करते हैं अपनी डेली लाइफ में। Some of these materials are found in nature whereas others are man made. अच्छा हाँ, एक और चीज़ और, रिसोर्सेज uh, के बारे में मैंने आपको समझाया। अब कुछ नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं। नेचुरल रिसोर्सेज मतलब क्या, जो कि नेचर में नेचुरली एग्जिस्ट करते हैं without any actions of mankind, यानी कि हमारे किसी एक्शन के बिना कोई रिसोर्स uh, अगर नेचर में एग्जिस्ट कर रहा है तो उसको हम कहते हैं natural resource. For example solar energy, solar energy हमारे लिए क्या है, एक नेचुरल रिसोर्स है। क्यों? सन को हमने बनाया है क्या, या सन से मिलने वाली सोलर एनर्जी को हमने बनाया है क्या? नहीं। तो सन से आने वाली जो सोलर एनर्जी है वो क्या हो जाएगी, एक नेचुरल रिसोर्स आ जाएगी, नेचुरली नेचर में एग्जिस्ट करती है, हम उसे नहीं बनाते हैं। इसके अलावा पानी, पानी भी क्या है, हमारे लिए एक नेचुरल रिसोर्स है। क्यों? पानी को हम बनाते हैं क्या? नहीं।
इनफैक्ट नेचुरल रिसोर्सेज के लिए तो हम बोलते हैं कि हम इनको बना नहीं हम इसको बनाते नहीं हैं, हमारा इसमें कोई हाथ नहीं होता है इनके एग्जिस्टेंस में, लेकिन हम क्या करते हैं, इनको कलेक्ट करते हैं। सोलर एनर्जी को हमने नहीं बनाया, लेकिन उसको हम यूज़ करते हैं कि नहीं, उसको हम आप बोल सकते हो कि कलेक्ट करते हैं या नहीं। हमारे you know सरकार बार बार इस चीज़ पर जोर दे रही है कि सोलर एनर्जी वगैरह जो है जितना हो सके उतना यूज़ करना चाहिए। क्यों यूज़ करना चाहिए? क्योंकि आगे जा कर के इसी सेशन में हम बात करेंगे कुछ एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज की, जो कि हम कई सालों से यूज़ करते आ रहे हैं और इतना ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, इतना फ्रिक्वेंटली यूज़ कर रहे हैं कि अब वो जो रिसोर्सेज हैं वो एक्सटिंक्शन की कगार पे पहुंच रहे हैं। और अगर हमने उनका you know समझदारी से यूज़ करना शुरू नहीं किया तो हमारी फ्यूचर जनरेशन को वो सब चीज़ें नहीं अवेलेबल होंगी। तो इसलिए गवर्नमेंट क्या, किस चीज़ पे एम्फेसिस कर रही है, किस चीज़ पे जोर दे रही है कि भाई सोलर एनर्जी को जो है ना यूज़ करो। क्यों? क्योंकि सन का क्या है, कई billions, thousands of billions of years से जो है ना वो हमको सोलर एनर्जी दे रहा है, अभी भी दे रहा है और आगे भी कई millions and billions of years तक जो है वो हमको हमारी सोलर एनर्जी देगा। ठीक है, तो आज के टाइम पे क्या होता है, सोलर एनर्जी से चलने वाले कुछ you know vehicles होते हैं या सोलर एनर्जी से चलने वाले कुछ you know खाना बनाने के जो बर्तन होते हैं, जो कुकिंग यूटेंसिल्स हैं, है ना, वो भी हम बोलते हैं कि सोलर एनर्जी से ऑपरेट होने वाले लगते हैं। जैसे कि सोलर कुकर हो गया, है ना, सोलर आप बोल सकते हो कि पैनल वगैरह जो है लगाए जाते हैं। कहाँ लगाए जाते हैं ये पैनल? तो आपने देखा होगा कि you know जिस भी सिटी या जिस भी टाउन में आप रहते हो तो वहाँ पे जो ट्रैफिक लाइट्स होती हैं, तो ट्रैफिक लाइट्स को आजकल ऑपरेट करने के लिए क्या करते हैं, सोलर पैनल जो है ना इस तरीके के लगा देते हैं। स्ट्रीट लाइट्स के ऊपर आपको एक रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप का ऐसा एक पैनल आपको लग, दिखाई देता होगा। वो क्या है, सोलर पैनल है कि जैसे ही सनलाइट पड़ेगी ये एक्टिवेट हो जाएगा, बिजली बनाएगा और उस बिजली से जो ट्रैफिक लाइट्स हैं वो जलने लगेंगी। इसके अलावा बड़े बड़े होटल्स में, मोटेल्स में, है ना, कुछ कुछ घरों में भी सोलर हीटर्स लगे होते हैं कि वो क्या करते हैं, बेसिकली जो ओवरहेड टैंक का जो पानी होता है उसको गर्म कर देते हैं, है ना। तो सोलर एनर्जी, सन से जो सोलर एनर्जी निकल के आ रही है उसको वो हम एज अ गीज़र की तरह काम करते हैं। गीज़र क्या करता है, पानी को गर्म करता है ना, तो हम गीज़र को जो हमारे घरों में जो लगे होते हैं वो तो बिजली से चलते हैं, लेकिन जब हम सोलर पैनल का यूज़ करते हैं तो सोलर पैनल क्या करता है, बिजली बनाता है और उस बिजली से हम बोलते हैं कि, या बिजली नहीं, सोलर पैनल क्या करता है, सोलर एनर्जी को ट्रैप करता है, जो ओवरहेड टैंक का पानी उसको गर्म करता है और गर्म गर्म पानी जो है हमारे घरों तक पहुँच जाता है। ठीक है, तो इसलिए सरकार बोल रही है कि जितना हो सके उतना सोलर एनर्जी को यूज़ करो, क्योंकि भाई अब जो है इट्स हाई टाइम कि हम जो भी हमारे पास रिसोर्सेज हैं उनको हम बहुत ही समझदारी के साथ यूज़ करना शुरू कर दें। क्यों? क्योंकि एक्सटिंक्शन के लेवल तक वो पहुंच रहे हैं।
चलो, तो सोलर एनर्जी के बारे में मैं आपको, मैंने आपको क्या बताया था कि इसको हम नहीं बनाते हैं, है ना, ये नेचुरली नेचर में एग्जिस्ट करती है, बस हम क्या कर सकते हैं, इसको कलेक्ट कर सकते हैं और करना भी चाहिए है। विंड एनर्जी, हवा जो चलती है, है ना, उससे भी एनर्जी डिराइव करी जा सकती है, वो भी एक रिसोर्स है, हम तो नहीं बनाते उसको, लेकिन उसको हम कलेक्ट कर सकते हैं बिजली बनाने के लिए। इसके अलावा हमारे पास जो पानी है, पानी को हम नहीं बनाते हैं, लेकिन पानी को हम कलेक्ट ज़रूर करते हैं। तो जो हमारे रिसोर्सेज होते हैं उनको हम एक और क्लासिफिकेशन उनका हो सकता है, एक होते हैं नेचुरल रिसोर्सेज और दूसरे होते हैं हमारे पास मैन मेड रिसोर्सेज, जिसको कि हम खुद बनाते हैं, है ना। तो नेचुरल रिसोर्सेज को हम बनाते नहीं हैं, वो नेचुरली नेचर में एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन हाँ हम उनको कलेक्ट ज़रूर कर सकते हैं। तो air, water, soil, sunlight, coal, petroleum, natural gas and minerals are obtained from the nature, so they are called natural resources, है ना। इनको हम क्या कहते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। अलग अलग कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, मिनरल्स वगैरह हो गए, इनको हम बनाते तो नहीं है, नेचर में नेचुरली एग्जिस्ट करते हैं ना, इसलिए कहलाए जाते हैं natural resources. On the other hand plastic, synthetic fibres, paints, drugs, explosives etcetera, ये सब कैसे होते हैं, मैन मेड होते हैं। यूज़ तो इनको हम कर रहे हैं, लेकिन यूज़ कैसे कर रहे हैं, क्योंकि हम ही ने इनको बनाया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि anything in the environment which can be used is called a resource. तो अभी जितनी भी बातें मैंने आपको समझाई हैं, उम्मीद करती हूँ कि इन सभी बातों से आपको ये चीज़ तो समझ में आ गई होगी कि रिसोर्सेज क्या होते हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ हमारे पास रिसोर्सेज ऐसे भी होते हैं जिनकी आप बोल सकते हो कि जो वैल्यू है ना वो उनकी यूटिलिटी या उनके जो अदर फैक्टर्स है उस पर डिपेंडेंट होती है। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो मेटल्स होते हैं, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, ब्रोंज वगैरह हो गया, ठीक है, ये इनकी इकोनॉमिक वैल्यू ज़्यादा होती है। आप इनको पैसे दे करके ख़रीद सकते हो, अगर आपको गोल्ड सिल्वर लेकर के आना है तो उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा, तो ये हाई इकोनॉमिक वैल्यू के होते हैं, ठीक है। वहीं हमारे पास कुछ रिसोर्सेज ऐसे भी होते हैं जिनकी कोई इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होती है। फॉर एग्जांपल माउंटेन्स, है ना, हमारे पास जो आ, सी है, ओशियंस हैं, ये सब क्या है, जो जंगल हैं, ये सब क्या है, ये कुछ ऐसे रिसोर्सेज हैं जिनकी कोई इकोनॉमिक वैल्यू नहीं है। इकोनॉमिक वैल्यू ना होने का मतलब ये नहीं है कि इनकी यूटिलिटी नहीं होती है। भाई पहाड़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए नदी, तालाब, है ना, फॉरेस्ट, ये सब इंपॉर्टेंट है, यूटिलिटी इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये आप बोल सकते हो कि इनकी इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होती है। तो बहुत सारे रिसोर्सेज ऐसे भी होते हैं जिनकी जो आ, जो वैल्यू है हमारी लाइफ में वो उनकी यूटिलिटी और अदर फैक्टर्स जो है डिसाइड करते हैं, ठीक है। चलो, all the natural resources can be classified into two main groups. अब जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको हम दो कैटेगरीज में क्लासीफाई कर देते हैं, inexhaustible resources and exhaustible resources, है ना। एग्जॉस्टिंग वर्ड आपने पहले भी कहीं सुना होगा। एग्जॉस्ट का मतलब क्या होता है कि बिल्कुल थक जाना। कई बार you know आपको ऐसा लगता होगा, आपने भी इस वर्ड को यूज़ किया होगा कि आज तो हम बोला ना बहुत ही ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गए हैं, आज हमको स्कूल जाना था, स्कूल में हमने पढ़ाई भी करी, हमने जो है ना स्पोर्ट्स भी खेला, या हमारे स्कूल में आज स्पोर्ट्स डे था तो हमने बहुत सारे तरह तरह के गेम्स खेले हैं, स्पोर्ट्स खेले हैं, तो आज तो हम बहुत ही एग्जॉस्ट हो गए हैं, बिल्कुल भी एनर्जी नहीं बची है कुछ भी काम करने के लिए, ठीक है। तो एग्जॉस्ट का मतलब क्या होता है, ख़त्म हो जाना।
तो जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको हम दो कैटेगरीज में कैटेगराइज करते हैं, इनएग्जॉस्टेबल या exhaustible. Exhaustible resources are those जो कि एग्जॉस्ट हो जाते हैं। कैसे एग्जॉस्ट हो जाते हैं? तो ऑब्वियसली बात है, रिसोर्सेज हैं, यूज़ तो हम कर ही रहे हैं, है ना। अ, तो यूज़ हम कैसे कर रहे हैं? बेतहाशा इनको हम यूज़ करे ही जा रहे हैं, है ना। जहाँ ज़रूरत नहीं भी है वहाँ पे भी हम इनको यूज़ कर रहे हैं और इतना फ्रिक्वेंटली कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं कि अल्टीमेटली जो है ना ये ख़त्म होते जा रहे हैं। वहीं हमारे पास कुछ रिसोर्सेज ऐसे भी होते हैं, कुछ नेचुरल रिसोर्सेज ऐसे भी होते हैं जिनको आप कितना भी यूज़ कर लो वो कभी भी ख़त्म नहीं होने वाले हैं, ठीक है। उन्हें हम कहते हैं क्या? इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज। अब एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज की एक और चीज़ ये है कि ये ख़त्म क्यों हो रहे हैं? ख़त्म इसलिए हो रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ये जो है ना, अ, रिन्यू नहीं हो पाते हैं, ये दोबारा बन नहीं पाते हैं। बन तो जाते हैं लेकिन इनको बनने में इतना टाइम लग जाता है कि एक यु-, एक जो ह्यूमन एज है ना, ह्यूमन एज के कई गुना आगे जाकर के ये रिन्यू होते हैं। कि अगर आप सोच रहे हो कि अभी आप एक साल के हो, एक बच्चा एक साल का है और है ना, और एक साल के बच्चा मतलब जब एक साल का बच्चा जब हुआ तो वो जिस भी सिटी में रह रहा है वहाँ पे, अ, जो पेट्रोल है वो ख़त्म हो गया, ठीक है। अब जब बच्चा दो साल का होगा या चलो पच्चीस साल का हो जाएगा तब तक शायद पेट्रोल बन के वापस आ जाए, और जब तक उसके पास गाड़ी आएगी, लाइसेंस आएगा, तब तक जो है ना पेट्रोल फिर से आ जाए। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि पेट्रोल एक रिसोर्स तो है, एक नेचुरल रिसोर्स है, उसको हमने नहीं बनाया है, ठीक है। लेकिन जब वो रिन्यू होगा, रिन्यूएबल होता है, ये रिन्यू हो सकता है, लेकिन पेट्रोल को बनने में ना millions and billions of years लग जाते हैं। तो एक ह्यूमन एज के लिए ये इम्पॉसिबल है कि अगर उसकी, अ, उम्र में आकर के कोई you know, a, resource ख़त्म हुआ है, एग्जॉस्टेबल रिसोर्स ख़त्म हुआ है, तो वो अपनी उसी उम्र में जो है ना उसको वापस से यूज़ कर ले या वो रिसोर्स जो है ना रिन्यू होकर के उसके पास वापस आ जाए, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा लंबा टाइम लग जाता है। जब हम कोल और पेट्रोलियम का फॉर्मेशन पढ़ेंगे ना, वहाँ पे मैं आपको समझाऊंगी कि कितने साल लग जाते हैं और कितनी मुश्किल प्रोसेस होती है, क्योंकि इन्हें बनाना जो है ना हमारे हाथ में नहीं होता, तभी तो ये नेचुरल रिसोर्सेज की कैटेगरी में आ रहे हैं। आज के डेट में अगर हम भी कोल, हम भी पेट्रोल या हम भी डीजल सिंथेसाइज करने लगे तो शायद हमारी जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी हद तक सॉल्व हो सकती है। जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ा है कि हमारे पास नेचुरल फाइबर्स होते हैं और हमारे पास सिंथेटिक फाइबर्स भी होते हैं। नेचुरल फाइबर्स बहुत अच्छे होते हैं लेकिन उनके पास बहुत सारे ड्रॉबैक्स होते हैं कि, अ, जैसे वो नेचर में एग्जिस्ट करते हैं उसी फॉर्म में उसको यूज़ करो, है ना, काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं, काफ़ी ज़्यादा डेलिकेट भी होते हैं। तो इतने सारे ड्रॉबैक्स में उलझ करके हमारे केमिस्ट ने डिसाइड किया कि छोड़ो यार, हम तो जो है ना अपने खुद के फाइबर्स जो है ना सिंथेसाइज करेंगे और उन फाइबर्स में जो भी, अ, कैरेक्टर्स हमको चाहिए हैं वो हम सारे के सारे डाल देंगे, उनकी स्ट्रेंथ हम बढ़ा देंगे, है ना, अपीयरेंस वाइज उनको हम, अ, कॉटन फाइबर से भी ज़्यादा जो है ना अच्छा बना देंगे, सॉफ्ट बना देंगे, सिल्की बना देंगे, ड्यूरेबल बना देंगे, प्लस हम बोलते हैं कि वो अफोर्डेबल भी रहेंगे, चीप भी रहेंगे, तो वो सब लोग जो है ना उसको ख़रीद भी सकते हैं।
तो वहाँ पे क्या हुआ, नेचुरल फाइबर्स के कारण जो भी ड्रॉबैक्स आ रहे थे, सिंथेटिक फाइबर्स ने उन ड्रॉबैक्स को सबको क्या कर दिया, दूर कर दिया। इतना क्लियर हुआ आप सभी को। अब इसके बाद में क्या बोला गया, अब जब हम अपने रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं, नेचुरल रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं, तो अगर हम बोल रहे हैं कि मैम Coal And Petroleum की कमी हो रही है तो एक काम कर लेना, उसको बना लेते हैं, लेकिन उसको बनाना हमारे हाथ में नहीं है। Coal And Petroleum natural gas ये अपने आप नेचर में बनता है, हम इसको सिर्फ कलेक्ट कर सकते हैं। मैंने आपको बताया ना, नेचुरल रिसोर्सेज वो होते हैं जो कि बिना मैनकाइंड के एक्शन के नेचर में एग्जिस्ट करते हैं, हम उनको बना नहीं सकते, हम उनको सिर्फ कलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर हम बोल रहे हैं कि कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस वगैरह क्या है, ये सब नेचुरल रिसोर्सेज हैं, तो इनको बनाना हमारे हाथ में नहीं है, सिर्फ इनको हम यूज़ कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप ये सोचते हो कि सिंथेटिक फाइबर्स की तरह हम भी क्या करते हैं, सिंथेटिक पेट्रोल या सिंथेटिक डीजल बना सकते हैं, वो पॉसिबल नहीं है। अभी तक तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, फ्यूचर में होगी तो बात अलग है, लेकिन अभी तक नहीं है। तो इसीलिए अभी के लिए बोला जाता है कि भाई जितना हो सके ना कंट्रोल्ड में इसका यूज़ करो, कंट्रोल्ड मैनर में यूज़ करो, वरना क्या होगा, आगे आने वाली पीढ़ी के लिए इम्पॉसिबल हो जाएगा कोल या पेट्रोल को यूज़ करना, ठीक है। तो एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज के लिए हम बोलते हैं कि ये धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, एग्जॉस्ट हो जाते हैं और ख़त्म हो जाते हैं, और बेसिकली इसलिए इनका जो यूजेज है वो प्रॉपर होना चाहिए। और ख़त्म ऐसे हो जाते हैं कि इनका, इनको you know renew होने में काफ़ी लंबा पीरियड लग जाता है। देखा जाए तो जितने भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज जो होते हैं, आ, उनको हम फिर से एक बार आप बोल सकते हो कि इनका दूसरा क्लासिफिकेशन भी पॉसिबल है। दूसरा क्लासिफिकेशन कैसा कि किस चीज़ को आप रिन्यू कर पा रहे हो या कौन सी चीज़ रिन्यू हो पा रही है या कौन सी चीज़ रिन्यू नहीं हो पा रही है। फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं पानी की। हमारे लिए पानी क्या है, एक रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज है, रिसोर्स है। क्यों? क्योंकि पानी को हम रिन्यू कर पाते हैं। कैसे रिन्यू कर पाते हैं कि आपके पास क्या है, सपोज़ आप जिस भी टाउन में, जिस भी सिटी में, जिस भी गांव में आप रह रहे हो, उसके पास में एक विलेज है, सॉरी उसके पास में एक रिवर है, ठीक है। अब उस रिवर का जो पानी है, उस नदी का जो पानी है, उसको आप कई तरीके से यूज़ करते हो। आप उसको ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए भी यूज़ करते हो, कपड़े वगैरह धोने के लिए भी यूज़ करते हो, इरिगेशन पर्पज़ के लिए भी यूज़ किया जाता है ना, खेतों में सिंचाई वगैरह के लिए भी यूज़ किया जाता है। तो कुल मिलाकर के उस नदी का जो पानी है उसको कई पर्पज़ के लिए लोग बाग यूज़ करते हैं। अब हुआ क्या कि एक साल जो है ना बहुत, बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ी, गर्मी पड़ेगी तो क्या होगा, नदी का जो पानी है वो इवेपोरेट होगा और फास्टर रेट पे इवेपोरेट होगा और जो लेवल है पानी का वो कम होता जाएगा। और अनफॉर्चुनेटली उस साल में ठीक से बारिश भी नहीं हुई या बारिश हुई ही नहीं ज़्यादा अच्छे से, तो होगा क्या, नदी का जो पानी है वो बिल्कुल सूख जाएगा और नदी हमारी पूरी सूख जाएगी। अब ये हो जाएगी हमारे लिए प्रॉब्लम। क्यों? क्योंकि पानी को तो हम एक रिसोर्स की तरह यूज़ कर रहे थे कि नहीं, पानी की हमारे लाइफ में जो सिग्निफिकेंस है वो बहुत ज़्यादा है। तो एक रिसोर्स के आप बोल सकते हो कि ख़त्म होने के कारण या एग्जॉस्ट होने के कारण आपको समस्या होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। अब क्या हुआ, कि नेक्स्ट ईयर फिर से हम बोलते हैं कि अच्छी सी बारिश हो गई, बारिश हुई तो बारिश का जो पानी है वो फिर से नदी में जो है आकर के भर गया और हमारी जो नदी है वो फिर से क्या हो गई, रिन्यू हो गई। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि पानी हमारे लिए क्या बन गया, पानी हम बोलते हैं कि रिन्यू हो पाया, है ना, वो रिन्यू हो पाया, दोबारा आ पाया, इसीलिए वो हमारे लिए क्या बन जाता है, एक इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स बन जाता है। इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स का अगर मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो देखो, इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज में हम बोलते हैं कि सनलाइट आती है, एयर आती है और पानी भी आता है। तो पानी को हम क्यों बोल रहे हैं, अब आप बोलोगे कि मैम कुएं सूख जाते हैं, नदी सूख जाती है, तालाब सूख जाते हैं, तो उस हिसाब से तो पानी को, अ, एग्जॉस्टेबल रिसोर्स की कैटेगरी में आना चाहिए था, लेकिन नहीं, नहीं आया वो एग्जॉस्टेबल कैटेगरी में। क्यों? क्योंकि पानी तो रिन्यू हो रहा है ना। एक साल पानी जो है ना सूख गया, लेकिन अगले साल बारिश हुई तो फिर से जो है ना आप बोल सकते हो कि पानी आ तो गया, फिर से आपने उसको यूज़ कर लिया ना। तो यहाँ पे आपने क्या सीखा कि पानी क्या है, एक रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स से रिन्यू हो जाता है। कोई अगर कुआँ वगैरह सूख जाता है तो जैसी अच्छी बारिश होती है तो ग्राउंड, अ, वाटर का जो लेवल है वो इम्प्रूव हो जाता है, जिसके कारण कुएँ में फिर से हम बोलते हैं कि पानी आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा कि कितने अच्छे तरीके से पानी को हम रिन्यू, मतलब हम नहीं करा सकते, अपने आप नेचुरली वो रिन्यू हो जाता है। और इसीलिए पानी को आप you know कितना भी रिन्यू वगैरह करते रहो, अ, कितना भी आप उसको यूज़ करते रहो, वो एग्जॉस्ट नहीं होगा, है ना। ओशन वाटर जो होता है, कहने को तो वो सॉल्टी वाटर है, हम उसको ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं, लेकिन समुद्रों का जो ओशन वाटर जो होता है वो कभी कम तो होता नहीं है। कैसे कम नहीं हो रहा भाई? थैंक्स टू ह्यूमन पॉपुलेशन, और इस पॉपुलेशन के कारण जो पोल्यूशन हो रहा है उसको भी थैंक यू. क्यों? क्योंकि हमारे इस पॉल्यूशन से क्या हो रहा है कि जो ग्लेशियर्स वगैरह हैं वो सब मेल्ट हो रहे हैं, और ग्लेशियर का पानी कहाँ जाएगा? ओशन में ही जाएगा। तो इनफैक्ट हम बोल रहे हैं कि ओशन वाटर का जो लेवल है वो बढ़ता ही जा रहा है। तो वाटर क्या है हमारे लिए? एक इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स है। अगर कभी ख़त्म, you know exhaust होने की कगार पे आता भी है तो रिन्यू हो जाएगा, उसमें कौन सी बड़ी बात है। सिमिलरली एक, अ, रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स सॉइल को भी हम कंसिडर करते हैं। सॉइल क्यों? कुछ बच्चों के दिमाग में कंफ्यूजन होता है कि मैम सॉइल, सॉइल को भी तो बढ़ने में टाइम लग सकता है, तो फिर उसको हम, अ, रिन्यूएबल रिसोर्स क्यों बोल रहे हैं, या आप उसको नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स की कैटेगरी में क्यों नहीं डाल रहे हो? भाई सॉइल जो है, अगर हम मिट्टी की बात करें तो मिट्टी को हम कब यूज़ कर सकते हैं? जब वो फर्टाइल होगी, है ना। फर्टाइल कब होगी? जब उसके पास उसके सारे न्यूट्रिएंट्स रहेंगे। अब आपको याद होगा प्रीवियस चैप्टर्स में हमने बात करी है कि सॉइल को उसके न्यूट्रिएंट्स लौटा देने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। ह्यूमस का एडिशन कर दो, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स डाल दो, नेचुरल जो सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स वगैरह हैं वो सब डाल दो, है ना। तो क्या होगा, सॉइल की जो जितने भी न्यूट्रिएंट्स वगैरह हैं वो सब वापस आ जाएंगे, वो फर्टाइल हो जाएगी और उस सॉइल को जो है आप फिर से यूज़ कर सकते हो क्रॉप, अ, कल्टीवेशन के लिए, है ना। तो यहाँ पे सॉइल क्या हुई, एक आप बोल सकते हो कि रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स हो गई, है ना। सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो आप वापस लौटा सकते हो। नेचुरली भी हम बोलते हैं कि सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो कभी-कभी लौट आती है, और लौटने का जो टाइम है वो ऐसा रहता है, इतना इनफ रहता है कि एक ह्यूमन एज जो है ना उसको आप बोल सकते हो कि देख ले, ठीक है।
इतना समझ में आया आप सभी को? तो मैंने आपको क्या बताया कि दो क्लासिफिकेशन से वैसे देखा जाए तो रिन्यूएबल और जो नॉन रिन्यूएबल है वो आपके इतने सिलेबस में है नहीं, है ना। क्लास नाइन्थ में आप पढ़ोगे, लेकिन क्योंकि हम रिसोर्सेज की बात कर ही रहे हैं, एग्जॉस्टेबल इनएग्जॉस्टेबल पढ़ ही रहे हैं, तो क्यों ना हम थोड़ा सा इनके नो रिन्यूअल के बारे में भी पढ़ लें, क्योंकि इनएग्जॉस्टेबल के लिए हम बोल रहे हैं कि वो कभी ख़त्म नहीं होने वाले। तो क्यों नहीं होने वाले? क्योंकि वो रिन्यू हो जाते हैं। एग्जॉस्टेबल के लिए हम बोलते हैं कि वो एग्जॉस्ट क्यों हो रहे हैं, क्योंकि उनका रिन्यूएबल आप बोल सकते हो कि, अ, उनका जो रिन्यू होना है वो इतना पॉसिबल नहीं है, या होता भी है तो इतने सालों लग जाते हैं कि एक ह्यूमन एज में उसको दोबारा यूज़ करना इम्पॉसिबल है। ठीक है, चलो अब एक काम करते हैं, जो हमारे इनएग्जॉस्टेबल, अ, नेचुरल रिसोर्सेज हैं इनकी एक प्रॉपर डेफिनेशन देख ही लेते हैं हम कि the term inexhaustible means something which can not be used up completely. एक ऐसा सब्सटेंस या एक ऐसी चीज़, अ, जिसको आप कम्प्लीटली जो है ना उसको यूज़ नहीं कर, मतलब पूरी तरीके से जो है ना वो कभी ख़त्म नहीं होगी। Then those natural resources which are present in unlimited quantities, ये ना अनलिमिटेड क्वांटिटी में प्रेजेंट है हमारे नेचर में, and are not likely to be exhausted by the human activities, और ह्यूमन एक्टिविटीज से ये एग्जॉस्ट नहीं होगी, ऐसे नेचुरल रिसोर्सेज को हम कहते हैं क्या, इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज। ये कितना भी यूज़ कर लो, है ना, अनलिमिटेड क्वांटिटीज़ में नेचर में प्रेजेंट है, तो फिर टेंशन क्या, क-, क-, यूज़ करते जाओ करते जाओ और वो चीज़ जो है ना कभी ख़त्म ही नहीं होगी। सोलर लाइट, विंड एनर्जी, ये सब क्या है, पानी, ये सब क्या है, अ, यूज़ करते जाओ करते जाओ और वो नेचर में कभी ख़त्म नहीं होगा। चलो फिर इसके बाद में the examples of inexhaustible natural resources are sunlight, air and water. There is a never ending supply of inexhaustible resources in nature. The inexhaustible resources can be used again and again, they last forever. इतना समझ में आया कि नहीं आया? अब हम आ जाते हैं अपने दूसरे नेचुरल रिसोर्स के ऊपर जो कि है एग्जॉस्टेबल। एग्जॉस्टेबल का मतलब होता है something which can not be used up completely so that nothing is left behind, है ना। The resources, those resources which are present in a limited quantity in nature and can be exhausted by human activities are called exhaustible natural resources. ऐसे रिसोर्सेज जो कि हमारे नेचर में ना लिमिटेड क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं और अगर ह्यूमन एक्टिविटीज़ को जो है ना हमने रोका नहीं तो उन ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण ये एग्जॉस्ट हो जाएंगे, उन्हें हम कहते हैं क्या, exhaustible natural resources. The examples of exhaustible natural resources are coal, petroleum, natural gas, minerals, forest and wild life, है ना। चाहे वो वाइल्ड लाइफ हो, जैसे कि आप सभी को पता होगा जुरासिक पार्क देखी कि नहीं देखी है, डायनासोर्स पहले के ज़माने में होते थे लेकिन अब नहीं है। टाइगर्स और लॉयंस वगैरह को जो है ना उनका कंजर्वेशन आजकल चल रहा है, आजकल क्या मतलब पहले से चल रहा है, क्योंकि हम सबको पता है कि अगर लॉयंस और टाइगर्स की जो पॉपुलेशन है उसको मेंटेन नहीं किया गया तो क्या होगा, ये सारी स्पीशीज़ भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगी। तो जैसे आज हम डायनासोर्स के ऊपर बुक्स पढ़ते हैं या मूवीज़ देखते हैं, कल को ये भी पॉसिबल है कि हमारी जो फ्यूचर जनरेशन्स होंगी वो भी क्या होंगी, टाइगर्स और लॉयंस को कॉमिक बुक्स या आप बोल सकते हो कि मूवीज़ वगैरह में ही देख पाएँ, रियल लाइफ में देखने को ही ना मिले, एक्सटिंक्ट हो जाए। तो वाइल्ड लाइफ भी क्या है बेसिकली हमारे लिए एक एग्जॉस्टेबल रिसोर्स है, है ना। फॉरेस्ट, जंगल वगैरह कितना ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन होता है कि इंडस्ट्रियल एरिया जो है ना सेटअप करना है, खेत खलियान वगैरह लगाने हैं, तो हम क्या करते हैं, जो जंगल वगैरह जो होते हैं उनकी कटाई हम शुरू कर देते हैं। तो जंगलों को के जो पेड़ होते हैं उनको काट के उस एरिया पे जो है ना इंडस्ट्रीज़ या फैक्ट्रीज़ वगैरह सेटअप कर दी जाती हैं, या उसको रेसिडेंशियल एरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है, या कुछ नहीं तो वहाँ पे खेत वगैरह ही बनवा लिए जाते हैं। फिर मिनरल्स वगैरह जो होते हैं वो सब हमें कहाँ से मिलते हैं, अर्थ से ही मिलते हैं। मैंने आपको बताया था ना हमारे पास इतने सारे एलिमेंट्स होते हैं, है ना, 118 एलिमेंट्स, और उनमें से इतने सारे एलिमेंट्स होते हैं जो कि नेचुरली नेचर में एग्जिस्ट करते हैं। फिर इसके बाद में कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस वगैरह ये सब क्या होते हैं, एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं। तो exhaustible natural resources do not last forever, ये हमेशा के लिए हमारे साथ नहीं होंगे। In this chapter we will study some exhaustible resources of energy like coal, petroleum and natural gas. Coal, petroleum, natural gas ये सब क्या है, एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज ही हैं, और कैसे इनको हम यूज़ करते हैं, कैसे इनका फॉर्मेशन होता है, वो सारी बातें हम पढ़ेंगे। Coal, petroleum and natural gas are also called renewable sources of energy. इनको हम सॉरी नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज कहते हैं एनर्जी के। अब देखो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि आपके इस चैप्टर में आपको क्लियरली एनसीईआरटी ने जो है ना रिन्यूएबल या नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज का you know classification नहीं दिया है, लेकिन देखो एक स्टेटमेंट दे दिया कि कोल, पेट्रोल और जो नेचुरल गैस है वो सब क्या होते हैं, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज है, यानी कि ये रिन्यू नहीं हो पाते हैं, है ना। रिन्यू ना होने का मतलब क्या है, कई सालों लग जाना, एक ह्यूमन एज के लिए इम्पॉसिबल हो जाना कि अगर आज हमारी लाइफ में ख़त्म हुए हैं तो हम दो साल बाद इनको दोबारा यूज़ कर लेंगे, दो साल मेरे ये रिन्यू हो जाएंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसीलिए बोला जाता है कि भाई रहने ही दो इनको, जो है ना आप नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज की कैटेगरी में डाल दो, क्योंकि हमारे एक ह्यूमन एज में तो इनको दोबारा यूज़ करना पॉसिबल नहीं है। इतना क्लियर हुआ आप सभी को कि नहीं हुआ? चलो, this is because when all the coal, petroleum and natural gas present under the earth will get used up or exhausted, no more supply of these fuels will be available in the near future, है ना। अगर जितना भी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस ये सब हमको कहाँ से मिलते हैं, अर्थ क्रस्ट से ही मिलते हैं, अर्थ से ही मिलते हैं। तो जितना भी कोल, पेट्रोलियम वगैरह है अर्थ में, अगर वो पूरा एग्जॉस्ट हो गया या हमने उसको यूज़ कर लिया तो क्या होगा, आ, कई सालों तक जो है ना नियर फ्यूचर में हम बोलते हैं कि और इन फ्यूल्स की सप्लाई हमारे पास नहीं होगी। सॉर्टेड। तो इस सेशन में कुल मिलाकर के हमने क्या क्या पढ़ा, हमने रिसोर्सेज के ऊपर बात करी, इतने सारे मैंने आपको एग्जांपल्स दिए हैं, होपफुली सभी एग्जांपल से आपको ये समझ में आया होगा कि रिसोर्सेज क्या होते हैं। फिर हमने वहाँ पे देखा कि एक होते हैं इनएग्जॉस्टेबल, एक होते हैं एग्जॉस्टेबल। एग्जॉस्टेबल में हम बोलते हैं कि कोल, पेट्रोलियम, ये सब चीज़ें आती हैं, है ना। इनएग्जॉस्टेबल में पानी आ जाता है, सनलाइट आ जाती है, एयर आ जाती है। एग्जॉस्टेबल क्यों रिसोर्सेज एग्जॉस्ट हो रहे हैं, क्योंकि वो रिन्यू नहीं हो पा रहे हैं, है ना। कुछ होते भी हैं लेकिन बहुत टाइम लेते हैं। और वहीं अगर हम बात करेंगे इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज की, तो वो क्यों हमारे इस नेचर में ख़त्म नहीं हो रहे हैं, क्यों एग्जॉस्ट नहीं हो रहे हैं, क्योंकि वो रिन्यू हो जाते हैं, या वो इतनी अनलिमिटेड क्वांटिटीज़ में प्रेजेंट है कि आप उनको यूज़ करते जाओ करते जाओ वो ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ आपको समझ में आ गई। तो ये था हमारे इस चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक। अब हम नेक्स्ट जो हमारा सेशन होगा वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे अपने फॉसिल फ्यूल्स की गाड़ी को कि फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, और कोल को भी हम मोस्ट प्रोबेबली स्टार्ट कर ही देंगे। तो अच्छा, एक चीज़ और है, ये तो हुई बात इस सेशन की। अब हम बात कर लेते हैं you know थोड़ा सा हट के कि बच्चों की अधिकतर कंप्लेन आती है कि मैम यूट्यूब पे जो है ना है ना प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, वीडियोस अवेलेबल नहीं है, या अगर प्लेलिस्ट मिल भी गई है तो उसमें जितने भी आपके वीडियो लेक्चर्स हैं वो प्रॉपरली अरेंज नहीं है, सीक्वेंस में नहीं है, और हमें वीडियो लेक्चर सारे सीक्वेंस में चाहिए है। तो इन सभी प्रॉब्लम्स का एक सोल्यूशन मैं आपको बता देती हूँ, और वो सोल्यूशन ये है कि जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि हमारी जो Magnet Brains की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप उसको विज़िट करें। तो उसको जब आप विज़िट करेंगे तो आपके लिए वो काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाएगा। कैसे विज़िट करेंगे वो मैं आपको समझा देती हूँ। आपको जाना है किस पे, magnet brains डॉट कॉम पर। ठीक है, गूगल आप खोलोगे तो गूगल पे आप टाइप करोगे magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही आप ये टाइप करोगे तो गूगल आपको सर्च करके जो है ना दे देगा। यहाँ पे हमारी जो वेबसाइट है magnet brains free online courses and video tutorials वगैरह, इस पर आपको जाना है। जब आप जाओगे तो हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये खुल जाएगी। ठीक है, जहाँ पे आपको किंडरगार्टन से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं अभी तक जो भी हमने बना लिए हैं उन सभी की जो प्लेलिस्ट है आपको यहाँ पे प्रॉपरली अरेंज मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे अलग-अलग कोर्सेज हैं, क्लास ट्वेल्थ है, इलेवेंथ है, टेंथ है, नाइन्थ है, एट्थ है, सेवन्थ है, सिक्स्थ है, कुछ इस तरीके से। फॉर सपोज अगर आपको किसी क्लास नाइन्थ का जो है ना वीडियो देखना है और क्लास नाइन्थ में भी आपको किसका देखना है, मेरा देखना है, सपोज केमिस्ट्री का देखना है, तो आप क्या करोगे, देखो वॉच नाउ पे अगर जाओगे ना तो वॉच नाउ पे आपको जो है फर्स्ट वीडियो शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर आपको पूरी प्लेलिस्ट चाहिए है, चैप्टर वाइज अगर आपको चलना है, तो आप क्या करोगे, जो मेरा फोटो दिख रहा है आपको, जो थंबनेल दिख रहा है आपको, आप उस पर जो है ना टैप करोगे। जब आप टैप करोगे तो यहाँ पे आपको देखो वॉच चैप्टर वाइज वीडियोस का आपको यहाँ पे एक जो है ना फॉर्मेट दिखेगा। चैप्टर वन में आपको समझ में आएगा कि हाँ चैप्टर वन क्या है, मैटर इन आवर सराउंडिंग। तो जब आप इस चैप्टर को ओपन करोगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि मैटर का बेसिकली इंट्रोडक्शन है, फिर इसके बाद में जो भी टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के वो हमने सभी टॉपिक्स कवर करें। ठीक है, तो कुछ इस तरीके के। और यहाँ पे आपको ये भी दिख रहा होगा 18 मोर लेसन्स। तो कुल मिलाकर के जो भी कोर्स आप देखना चाहते हो, चाहे वो एट्थ क्लास का हो, सेवन्थ का हो, नाइन्थ का हो या ट्वेल्थ का हो, आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains डॉट कॉम पर जाना है। जो भी कोर्स आपको चाहिए है आपको उस कोर्स के ऊपर टैप करना है, जो भी सब्जेक्ट आपको चाहिए है उस पर आपको टैप करना है। ठीक है, और वहाँ पे आपको चैप्टर्स जो भी बेसिकली आपको you know chapters होंगे सब सीक्वेंस में, चैप्टर नंबर वन से लेकर के चैप्टर नंबर लास्ट तक सभी के सभी आपको जो है एक सीक्वेंस में आपको मिलेंगे। ठीक है, तो तो इस प्रॉब्लम का भी समाधान हो चुका है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के सेकेंड टॉपिक को। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है Magnet Brains डॉट कॉम, उसे विजिट कर लीजिएगा, ये वाली, <laughs> ताकि आपको जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं वो सभी के सभी प्रॉपरली जो है ना सीक्वेंस में मिल जाएं। तो इनको देखना होगा आपके लिए काफ़ी ज़्यादा convenient. So do visit our official website Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching. Hello everyone, आज के इस सेशन में हम अपने चैप्टर Coal And Petroleum का एक और नया टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is fossil fuels. Previous session में हमने बात करी थी रिसोर्सेज की। एक बेसिक डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी रिसोर्सेज की कि anything in this environment which can be used और can be utilized is termed as a resource. यानी कि इस एनवायरनमेंट में कोई भी ऐसी चीज़ जिसको कि आप यूज़ कर सकते हो या आप यूटिलाइज कर सकते हो अपने फ़ायदे के लिए, उसे आप नाम दे देते हो किसका, एक रिसोर्स का। फॉर एग्जाम्पल वाटर। हम सबको पता है कि पानी हमारी लाइफ के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितना ज़्यादा असेंशियल है। कहते हैं ना जल ही जीवन है, यानी कि अगर पानी नहीं होगा तो लाइफ यानी कि जीवन भी पॉसिबल नहीं है। अब पानी को हम डिफरेंट ह्यूमन एक्टिविटीज़ के लिए जो है, अ, यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे जो फार्मर्स होते हैं, जो हमारे किसान होते हैं, वो पानी को इरिगेशन पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं। हमारे घरों में भी पानी को अलग-अलग ह्यूमन एक्टिविटीज़ के लिए, अ, यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल पीने के लिए, ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए, कुकिंग पर्पज़ के लिए, क्लीनिंग पर्पज़ के लिए। यानी कि कुल मिलाकर के अगर हम कंक्लूजन निकालें तो पानी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा असेंशियल है। तो पानी को हम क्योंकि यूटिलाइज कर रहे हैं तो पानी क्या हो जाएगा, एक रिसोर्स हो जाएगा। ठीक है। फिर इसके बाद में मैंने आपको बताया था नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में कि ये वो वाले रिसोर्सेज होते हैं जो कि नेचर में नेचुरली, अ, एग्जिस्ट करते हैं, इनको हम नहीं बनाते हैं, इनको ह्यूमन बींग्स नहीं बनाते हैं। ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ इन नेचुरल रिसोर्सेज को कलेक्ट कर सकते हैं, इनको बना नहीं सकते हैं। फिर इन नेचुरल रिसोर्सेज को हमने ब्रॉडली दो कैटेगरीज में कैटेगराइज किया था। एक होता है हमारे पास एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज और दूसरे होते हैं हमारे पास inexhaustible resources. Inexhaustible resources are those कि जिनको आप कितना भी यूज़ करो ये कभी भी एग्जॉस्ट नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि ये हमारे नेचर में, हमारे प्लेनेट अर्थ पे ये अनलिमिटेड क्वांटिटीज़ में प्रेजेंट होते हैं। For example sunlight, air and water, ये सब क्या है? सनलाइट, एयर, वाटर, ये सब नेचुरल रिसोर्सेज तो हैं ही, लेकिन at the same time these are also inexhaustible natural resources. यानी कि आप इनको कितना भी यूज़ कर लो, कितना भी you know आप इनको जो है ना यूटिलाइज कर लो, ये कभी भी खर्च या आप बोल सकते हो कि कभी भी ख़त्म नहीं होंगे, हमेशा हमारे पास रहेंगे। वहीं हमारे पास दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी रिसोर्सेज होते हैं कि जिनको हम अगर you know frequently use करते रहे करते रहे करते रहे तो अल्टीमेटली एक टाइम एक स्टेज ऐसी आएगी जहाँ पे जाकर के ये कम्प्लीटली एग्जॉस्ट हो जाएंगे और कुछ इस तरीके से एग्जॉस्ट होंगे कि शायद जो फ्यूचर जनरेशन आएगी हमारी, जो अगली पीढ़ी आएगी हमारी, उसको ये रिसोर्स यूज़ करने को, यूटिलाइज करने को मिले ही ना। For example coal and petroleum, हम सबको पता है कि Coal And Petroleum हमारी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस रखता है और हमको ये भी पता है कि ये क्या है, ये एक एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्स है, यानी कि अगर हमने इनको समझदारी से यूज़ नहीं किया तो एक ऐसा टाइम आएगा जब इस प्लैनेट अर्थ से Coal And Petroleum बिल्कुल एग्जॉस्ट हो जाएंगे और फ्यूचर जनरेशन को Coal And Petroleum मिलेगा ही नहीं यूज़ करने के लिए। ठीक है, तो ये सारी बातें थी जो हमने अपनी प्रीवियस सेशन में करी थी। आज के सेशन में हम बात करेंगे फॉसिल फ्यूल्स के बारे में, देखेंगे कि फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, अ, इनको कैसे बनाया जाता है और किस तरीके से इन फॉसिल फ्यूल्स को हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारे ये सेशन, जहां पे हम बात करेंगे फॉसिल फ्यूल्स के बारे में। तो एग्जैक्टली फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, कैसे ये हमारे नेचर में आते हैं, कैसे इनको हम यूज़ करते हैं, ये सारी बातें हम करेंगे आज के हमारे इस सेशन में। लेकिन फॉसिल फ्यूल्स पे पहुंचने के पहले कि एग्जैक्टली फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, एक छोटी सी बात हम और डिस्कस कर लेते हैं। अब हम सबको पता है कि हमारी जो प्लैनेट अर्थ है इसमें बहुत तरह के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, है ना, प्लांट्स होते हैं, एक छोटे से पौधे हर्ब से लेकर के बहुत फीट लंबे ट्रीज भी होते हैं। अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स में तो ह्यूमन बींग्स भी आते हैं, तो ह्यूमन बींग्स होते हैं, रेप्टाइल्स होती हैं, एम्फीबियंस होते हैं, बर्ड्स होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, यानी कि कुल मिलाकर के हमारे प्लेनेट अर्थ में लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बहुत सारी वेराइटीज़ हैं। अब हम सबको पता है कि हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की अ, एक लाइफ स्पैन होती है, है ना। उस लाइफ स्पैन में वो जो ऑर्गेनिज्म है वो जीता है, इसके बाद में वो मर जाता है। तो मरने के बाद में उस ऑर्गेनिज्म की जो डेड बॉडी है उसके साथ क्या होता है, याद करो हमने अपने प्रीवियस चैप्टर्स में डिस्कस किया है कि हमारे पास थैंकफुली डीकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं और ये डीकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं, डेड, अ, जो ऑर्गेनिजम्स की जो डेड बॉडीज़ हैं उनके ऊपर जाकर के काम करते हैं, एक्शन परफॉर्म करते हैं। भाई जो डेड बॉडीज़ होती हैं उनके पास कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर होता है, यानी कि किसी भी ऑर्गेनिज्म की जो डेड बॉडी होगी उसके पास कॉम्प्लेक्स उसके पास ऑर्गेनिक मैटर होगा लेकिन अपने कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होगा। तो हमारे डीकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करेंगे, जाएंगे और डेड बॉडी को जो है डिकम्पोज करेंगे, और कुछ ऐसे डिकम्पोज करेंगे कि जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर होगा उसको सिंपलर वंस में डिवाइड कर देते हैं या ब्रेक डाउन कर देते हैं। और ये जो सिंपलर ऑर्गेनिक मैटर होता है ये फर्दर जो है सॉइल में जाकर के मिक्स हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ, हमारे जो डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थे उन्होंने हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन करने में हेल्प करा। आप खुद ही सोचो, अगर हमारे डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नहीं होंगे तो होगा क्या, पूरी प्लैनेट अर्थ पर, पानी में, लैंड पर डेड बॉडीज़ ही डेड बॉडीज़ होंगी, कोई उन्हें डिकम्पोज करने वाला होगा ही नहीं। उन डेड बॉडीज़ के अंदर जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर छुपा हुआ है उसको कोई सिंपलर फॉर्म्स में तोड़ने वाला होगा ही नहीं, है ना। तो बहुत ही you know difficult situation हो जाएगी ये तो। तो थैंकफुली हमारे पास डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन करने में हेल्प करते हैं और डेड ऑर्गेनिजम्स की बॉडी को जो है डिकम्पोज करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम ये फिर से ये वाला टॉपिक निकल के क्यों आ रहा है, क्यों हम फिर से डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ऊपर पहुंच गए। तो धीरे धीरे जैसे जैसे हम अपने सेशन में आगे बढ़ेंगे ना, आपको चीज़ें समझ में आती जाएंगी, कनेक्ट आप करते जाओगे। बस अभी के लिए आपको क्या करना है, जो भी बातें मैं आपको बता रही हूँ, सुना रही हूँ, उनको आपको बहुत ही केयरफुली सुनना है। ठीक है, अब इसके बाद में क्या हुआ, ये जो डिकम्पोजिशन की प्रोसेस है ना, ये जितनी बोलने में और सुनने में आसान लगती है और फास्ट लगती है, इतनी एक्चुअली होती नहीं है। इसका मतलब क्या कि अगर आप सोच रहे हो कि आज आपके पास एक किसी ऑर्गेनिज्म की डेड बॉडी आई है और कल वो पूरी तरीके से डिकम्पोज होकर के वैनिश हो जाएगी, गायब हो जाएगी, मिट्टी में मिल जाएगी, तो ऐसा नहीं होता है। जो डेड ऑर्गेनिज्म की बॉडी आई है उसका डिकम्पोजिशन तो होगा, लेकिन ये डिकम्पोजिशन की प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होती है, काफ़ी ज़्यादा टाइम टेकिंग होती है, एक स्लो प्रोसेस होती है, ग्रेजुअली धीरे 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 जो डेड बॉडी है वो डिकम्पोज होती है। इतना समझ में आई आपको बात? अब हुआ क्या कि सपोज आपके पास एक ऑर्गेनिज्म की डेड बॉडी आई, ठीक है, और उसका डिकम्पोजिशन हो भी रहा था। अब दो से तीन दिन बाद आपने दोबारा आकर के उस डेड बॉडी को देखा कि ज़रा पता करके आते हैं कि डिकम्पोजिशन की जो प्रोसेस है वो कितनी आगे बढ़ी। तो जब आप गए उसको डेड बॉडी के डिकम्पोजिशन को दोबारा देखने के लिए दो से तीन दिन बाद, तो आपने देखा कि ऑलमोस्ट पूरी जो बॉडी है वो डिकम्पोज हो चुकी है, है ना, मसल्स, इंटरनल ऑर्गन्स वगैरह सब डिकम्पोज हो चुके हैं, लेकिन जो हड्डियां हैं, जो बोन्स हैं, वो अभी भी डिकम्पोज नहीं हुई हैं। ऑल्दो बोन्स को डिकम्पोज होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, लेकिन इस दुनिया में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो कि गायब ना हो, अगर आई है तो फिर वो जाएगी भी। ठीक है, तो मैंने आपको क्या बताया, बस ध्यान से सुनते जाइएगा मेरी बातों को, कि आपके पास एक ऑर्गेनिज्म था, उसकी डेथ हो गई अनफॉर्चुनेटली और उसकी डेड बॉडी आई, उसका डिकम्पोजिशन चल रहा है। अब आपने सोचा कि दो से तीन दिन बाद आकर के देखते हैं कि डिकम्पोजिशन की प्रोसेस होती है या नहीं। दो से तीन दिन बाद वापस आए, आपने देखा कि जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स थे, स्किन थे, स्किन थी, मसल्स वगैरह हैं, वो सब क्या हो गई, डिकम्पोज हो गई, गायब हो गई। लेकिन अभी बोन्स क्या हैं, बोन्स अभी बची हुई हैं, बोन्स का भी डिकम्पोजिशन कंप्लीट नहीं हुआ है। डिकम्पोजिशन चल रहा था, लेकिन जिस समय आपने आकर के देखा उस समय तक बोन्स का डिकम्पोजिशन नहीं हुआ था। यानी कि ऑर्गेनिज्म की डेड बॉडी का वो वाला पार्ट, बोन्स वाला जो पार्ट है, वो डिकम्पोज नहीं हो पाया था। ऐसा नहीं है कि वो होगा नहीं, लेकिन जिस समय आपने आकर के देखा था उस समय तक ऑर्गेनिज्म की डेड बॉडी का जो बोन्स वाला पार्ट है वो डिकम्पोज नहीं हुआ था। तो आपके लिए वो जो बोन्स वाला पार्ट होगा ऑर्गेनिज्म की डेड बॉडी का, वो क्या कहलाएगा आपके लिए? वो कहलाएगा डेड रिमेन्स। यानी कि मरने के बाद वो सारी चीज़ या वो वाला पार्ट जो कि डिकम्पोज नहीं हो पाया है, उसे आप क्या बोलते हो? डेड रिमेन्स कहते हो। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम ये डेड रिमेन्स कहाँ से आ गए, हम क्यों डेड रिमेन्स के बारे में पढ़ रहे हैं, हमें तो फॉसिल फ्यूल्स के बारे में पढ़ना था। तो भाई ये जो डेड रिमेन्स होता है ना, इनका हमारी लाइफ में बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस होता है। कैसे सिग्निफिकेंस होता है? तो अगर मैं बात करूं बहुत पुरानी, कितनी पुरानी, तो सालों पुरानी बात की अगर मैं बात करूं कि सालों पुराने जो you know बहुत समय पहले जो ऑर्गेनिजम्स रहा करते थे, उन ऑर्गेनिजम्स की क्या हुई, डेथ हुई। ठीक है, डेथ होगी तो क्या होगा, ऑब्वियसली बात है जो डेड बॉडीज होंगी उनका डिकम्पोजिशन होगा। अब डिकम्पोजिशन हम बोलते हैं कि पूरा नहीं हो पाया, पूरा नहीं हो पाया तो जो रिमेनिंग पोर्शन बच गया उसको हम क्या बोलते हैं, डेड रिमेन्स बोलते हैं। इन्हीं डेड रिमेन्स को इन्हीं डेड रिमेन्स को आज के टाइम पे हम यूज़ करते हैं, यूटिलाइज करते हैं वेरियस एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने के लिए। क्या बोला मैंने कि बहुत समय पहले जो ऑर्गेनिजम्स हमारे प्लैनेट अर्थ पर एग्जिस्ट करते थे उनकी डेथ हुई, डेड बॉडीज़ का डिकम्पोजिशन हुआ, लेकिन वो डिकम्पोजिशन जो है कंप्लीट नहीं हो पाया। तो इनकम्प्लीट डिकम्पोजिशन के कारण कुछ डेड बॉडीज़ का, या बोल सकते हो कि डेड बॉडीज़ का कुछ पोर्शन जो है रह गया, और उस कुछ पोर्शन को हम क्या कहते हैं, dead remains of those those organisms. ठीक है, उन ऑर्गेनिजम्स के डेड रिमेन्स कहते हैं। उन्हीं डेड रिमेन्स को आज के टाइम पे हम यूज़ करते हैं। तो कहाँ यूज़ करते हैं? अपनी ऑटोमोबाइल्स में, अपनी व्हीकल्स में जो आप डीजल और पेट्रोल डालते हो ना, तो वो डीजल और पेट्रोल कहाँ से बना है? उन्हीं डेड रिमेन्स से बना है। रोड बनाने के लिए जो केमिकल्स यूज़ होते हैं ना, वो केमिकल्स कहाँ से आते हैं? उन्हीं डेड रिमेन से बने हैं। अपने लिप्स को मॉइस्चराइज करने के लिए जो हम लिप बाम लगाते हैं, वो लिप बाम कैसे बना है? उन्हीं डेड रिमेन से बनते हैं। तो क्या आप रेंज समझ सकते हो कि हम कितने सारे, कितनी वैरायटी ऑफ पर्पसेस के लिए डेड रिमेन्स को, ऑर्गेनिजम्स के डेड रिमेन्स को यूज़ करते हैं। जी हाँ, और कैसे यूज़ करते हैं ये आपको आज के सेशन में थोड़ा बहुत तो मैं आपको एक्सप्लेन कर ही दूंगी, लेकिन जैसे जैसे हम अपने चैप्टर में आगे बढ़ते जाएंगे, कोल पढ़ेंगे, पेट्रोलियम पढ़ेंगे, ठीक है, नेचुरल गैस पढ़ेंगे, तो आपको और सारी चीज़ें जो है क्लियर होती जाएंगी। तो अभी के लिए जो भी मैंने अभी तक आपसे बातें बोली हैं उसको मैं जल्दी से समराइज़ कर देती हूँ। ऑर्गेनिजम्स जो है अपनी लाइफ स्पैन तक जीते हैं और इसके बाद में वो मर जाते हैं। मरने के बाद में उनकी जो डेड बॉडीज़ होती हैं उनका डिकम्पोजिशन होता है, लेकिन कभी अगर डिकम्पोजिशन कंप्लीट नहीं हो पाया, अधूरा छूट गया, तो उन डेड बॉडीज़ का कुछ पार्ट या कुछ पोर्शन जो है डिकम्पोज आप बोल सकते हो कि नहीं हो पा रहा है। तो वो जो बचा हुआ पार्ट है डेड बॉडीज़ का जिसका डिकम्पोजिशन नहीं हुआ, उस बचे हुए पार्ट को हम क्या कहते हैं, डेड रिमेन्स कहते हैं। इतना आया समझ में आपको कि डिकम्पोजिशन नहीं हो पाया था डेड बॉडी का, इसलिए वो वाला पार्ट जो कि डिकम्पोज नहीं हुआ उसको हम बोल देते हैं डेड रिमेन्स। अब सालों पहले जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे हमारे प्लैनेट अर्थ पे, उन ऑर्गेनिजम्स की भी डेथ हुई। डेथ होने के बाद में जो डेड बॉडीज थी उनका डिकम्पोजिशन हुआ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो डिकम्पोजिशन कंप्लीट नहीं हो पाया। तो जो बचा हुआ पोर्शन था उनकी डेड बॉडीज़ का, उन ऑर्गेनिजम्स की डेड बॉडीज़ का, उसको हमने बोला डेड रिमेन्स। और उन्हीं ऑर्गेनिजम्स के डेड रिमेन्स को आज के टाइम पे हम यूज़ करते हैं अलग-अलग चीज़ों को बनाने में, अलग-अलग केमिकल्स को या सब्सटेंसेस को सिंथेसाइज करने के लिए। ठीक है, चलो I hope इतनी पूरी बातें आपको सबको समझ में आ गई होंगी। अब हम जाते हैं बहुत पहले। आप बोलोगे कि मैम कितना पहले? तो आप सभी ने जुरासिक पार्क मूवी देखी है कि नहीं देखी है, जिसमें हमको जो है ना डायनासोर्स के बारे में पता चलता है कि हाँ, आ, बहुत पहले प्लैनेट अर्थ पे जो है कुछ इस तरीके के, आ, जानवर भी मिलते थे, है ना। तो जिस समय हमारे प्लैनेट अर्थ पर डायनासोर्स एग्जिस्ट करते थे उस पीरियड को हम बोलते हैं जुरासिक पीरियड। क्या बोला मैंने कि वो वाला पीरियड, टाइम का वो वाला पीरियड जिसमें कि हम, अ, बोलते हैं कि हमारे प्लैनेट अर्थ पे डायनासोर, अ, एग्जिस्ट करते थे, वो वाला पीरियड कहलाता है जुरासिक पीरियड। और ये जुरासिक पीरियड आज से आप बोल सकते हो कि 150, अ, मिलियन ईयर्स अगो आया था। क्या बोला मैंने कि जो जुरासिक पीरियड है, ठीक है, जो जुरासिक पीरियड है वो 150 मिलियन ईयर्स अगो पहले था, यानी कि आज से अप्रॉक्सीमेटली, आज से अप्रॉक्सीमेटली 150 मिलियन ईयर्स अगो पहले डायनासोर्स एग्जिस्ट कर सकते थे, करते थे, है ना। तो वो क्या हुआ, जुरासिक पीरियड हुआ। अब हम बात करते हैं और पहले की। अब आप बोलोगे कि मैम 150 मिलियन ईयर्स अगो पहले डायनासोर्स एग्जिस्ट करते थे, आप बोल रहे हो इससे भी पहले की बात कर रहे हैं हम। बिल्कुल, हम बात करेंगे 320 मिलियन ईयर्स अगो की, ठीक है।
150 मिलियन ईयर्स अगो पहले तो डायनासोर्स एग्जिस्ट करते थे और उस टाइम पीरियड को हम कहते थे जुरासिक पीरियड। अब हम बात कर रहे हैं और पुराने ज़माने की, तो कितना पुराना ज़माना? तो जुरासिक पीरियड से भी पुराना ज़माना, यानी कि 320 मिलियन ईयर्स अगो वाला, you know, पहले वाला ज़माना। और इस पीरियड को हम क्या बोलते थे? कार्बोनीफेरस पीरियड कहते थे। जैसे कि जिस समय डायनासोर्स एग्जिस्ट करते थे वो हो गया जुरासिक पीरियड, और 320 आज के टाइम से ऑलमोस्ट 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले जो पीरियड था उसको हम बोलते थे कार्बोनीफेरस पीरियड। और आज के सेशन में हम इस कार्बोनीफेरस पीरियड की ही बात करेंगे। तो हुआ क्या कि अ, इतने टाइम पहले, ऑब्वियस सी बात है, बहुत लंबा समय है ये, है ना, तो इस समय, इस पीरियड में, कार्बोनीफेरस पीरियड में आ, हमारे प्लेनेट अर्थ पे ना काफ़ी सिंपल टाइप के ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे। You know बहुत कॉम्प्लेक्स टाइप के ऑर्गेनिजम्स नहीं होते थे। पेड़ होते थे, पौधे होते थे, इसके अलावा सिंगल सेल्ड जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो एग्जिस्ट करते थे इस पीरियड में, कार्बोनीफेरस पीरियड में। अब जैसे कि मैंने आप सभी को एक्सप्लेन किया कि भाई ऑर्गेनिजम्स हैं जो इस दुनिया में आया है वो जाएगा भी, तो ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो अपनी लाइफ स्पैन जो है ना जीते थे, इसके बाद में उनकी डेथ हो जाती थी, नेचुरल डेथ होती थी या किसी पर्पज से डेथ होती थी, बस इतना है कि हाँ डेथ होती थी इन ऑर्गेनिजम्स की, प्लांट्स की भी होती थी, ट्रीज़ की भी होती थी। तो हुआ क्या, ये प्लांट्स, ट्रीज़, ऑर्गेनिजम्स, इन सभी की जो डेड बॉडीज़ है वो कहाँ जा कर के, आप बोल सकते हो कि दबी, मिट्टी में जा कर के दबी, है ना। फिर इसके बाद में क्या हुआ, नए पेड़ पौधे आ गए, नए ऑर्गेनिजम्स आ गए, वो भी जिए अपनी लाइफ स्पैन तक। इसके बाद में उनकी भी डेथ हुई। डेथ होने के बाद में क्या हुआ, ये जो नए उगे वाले प्लांट्स थे, ऑर्गेनिजम्स थे, ट्रीज थे, ये भी हम बोलते हैं कि उसी सॉइल में नीचे जा कर के दब गए। भाई डेड बॉडीज़ है, मरने के बाद तो डेड बॉडीज़ कहाँ जाएंगे, मिट्टी में ही जाएंगे ना। तो हुआ क्या, सपोज ये हमारे इनिशियली जो प्लांट्स, ऑर्गेनिजम्स और ट्रीज थे उनकी डेड बॉडीज़ थी, ठीक है। जब इनकी डेथ हुई तो ये मिट्टी में जाकर के मिल गए। मिट्टी में हम बोलते हैं कि मिट्टी की एक लेयर आ गई। फिर इसके बाद में जो नए पेड़ पौधे आए, जो ऑर्गेनिजम्स आए, उनकी भी डेथ हुई, उनकी भी डेड बॉडीज़ हम बोलते हैं कि जो मिट्टी की लेयर बनी थी ना, सॉइल लेयर बनी थी, इसके ऊपर आ गए, ठीक है, इसके ऊपर आ गए। अब इनके ऊपर भी हम बोलते हैं कि सॉइल की एक लेयर आ गई। फिर इसके बाद में क्या हुआ, और नए प्लांट्स और ट्रीज आए, और नए ऑर्गेनिजम्स आए, वो भी जिए, जीने के बाद मर गए। मरने के बाद क्या हुआ, उनकी डेड बॉडीज आई। ये डेड बॉडीज़ कहाँ आई, ये डेड बॉडीज़ हम बोलते हैं कि सॉइल में ही आई। तो इन डेड बॉडीज़ के ऊपर फिर से हम बोलते हैं कि मिट्टी की एक लेयर चल गई, लेयर आ गई, है ना। तो हुआ क्या, ये जो प्रोसेस हो रही है कि न्यू प्लांट्स, न्यू ट्रीज़ और न्यू ऑर्गेनिजम्स के पैदा होने की, ग्रो करने की, है ना, इसके बाद में आ, मरने की, मरने के बाद जो डेड बॉडीज़ है मिट्टी में आकर के वो मिल जाती हैं, है ना। तो ये जो प्रोसेस है ये चलती गई, चलती गई, चलती गई, यानी कि सबसे पहले एक लेयर आई डेड बॉडीज़ की, फिर इसके ऊपर एक सॉइल की लेयर आ गई, फिर दूसरी लेयर आई डेड बॉडीज़ की, फिर उसके ऊपर एक सॉइल आ गई, फिर इसके बाद में एक और लेयर आई डेड बॉडीज़ की, उसके ऊपर फिर से हम बोलते हैं कि सॉइल की एक लेयर चढ़ गई। तो ये जो प्रोसेस थी ऑर्गेनिजम्स की पैदा होने की, मरने की, मरने के बाद में मिट्टी में जाकर के मिलने की, ये चलती गई, चलती गई, चलती गई और चलती ही गई। इसके कारण यहाँ पे क्या बन गए, यहाँ पे बन गए फॉसिल्स। अब ये फॉसिल्स क्या होता है, डेड रिमेन्स मैंने आपको समझाया था ना कि डेड रिमेन्स का मतलब क्या होता है। अब उसी टर्म डेड रिमेन्स को आप यहाँ यूज़ करो फॉसिल्स को समझने के लिए। अब देखो हुआ क्या, सबसे पहले जो प्लांट्स ऑर्गेनिजम्स वगैरह जो है ना, जिनकी डेड बॉडीज़ जो है ना सबसे नीचे आकर के सेटल हुई थी, सबसे पहले आकर के जब सेटल हुई थी उसके ऊपर सॉइल की एक लेयर चढ़ गई, ये वाली लेयर है ना। फिर इसके बाद में और एक लेयर आई डेड बॉडीज़ की, उसके ऊपर सॉइल की एक और लेयर आ गई, फिर एक और लेयर आ गई डेड बॉडीज़ की, उसके ऊपर एक और सॉइल की लेयर आ गई। तो अल्टीमेटली हुआ क्या, ये जो सबसे नीचे जो लेयर थी डेड बॉडीज़ की, इसके ऊपर प्रेशर बढ़ा कि नहीं बढ़ा? एक सैंडविच जो है ना बनता जा रहा है, नीचे डेड बॉडीज ऊपर सॉइल, नीचे डेड बॉडीज ऊपर सॉइल, नीचे डेड बॉडीज ऊपर सॉइल। तो ये आपको सैंडविच बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा। अब जैसे जैसे और डेड बॉडीज की लेयर आएंगी और सॉइल की लेयर आएंगी, ये जो सबसे जो नीचे वाली जो लेयर है डेड बॉडीज की, इसके ऊपर प्रेशर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? प्रेशर तो बढ़ेगा ही, साथ ही साथ हम बोलते हैं कि you know temperature भी बढ़ता जाता है। क्यों? क्योंकि भाई मिट्टी की लेयर आती जा रही है, तो अल्टीमेटली जो डेड बॉडीज़ हैं ये जा कहाँ रही हैं, ये हमारी अर्थ क्रस्ट के नीचे ही तो जा रही हैं, अर्थ की सरफेस के नीचे ही तो जा रही हैं। और अगर अर्थ क्रस्ट के हम नीचे जाते हैं तो टेम्परेचर क्या होता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि प्रेशर इंक्रीज हो गया और टेम्परेचर भी इंक्रीज हो गया। और एक और खास बात, खास बात ये कि ये जो मिट्टी की लेयर्स बनती जा रही है ना, ये मिट्टी की लेयर्स पता है क्या कर रही हैं, ये मिट्टी की लेयर्स जो कांटेक्ट है ना एटमॉस्फेरिक एयर में जो ऑक्सीजन है, उस ऑक्सीजन का जो कांटेक्ट हो रहा है इन डेड बॉडीज़ के साथ, वो तोड़ देती हैं। आप खुद ही सोचो, ये क्या है, डेड बॉडीज़ की एक लेयर है रेड कलर की, इसके ऊपर आ गई मिट्टी की लेयर, फिर इसके ऊपर आ गई डेड बॉडीज़ की लेयर, फिर से एक हम बोलते हैं कि मिट्टी की लेयर आ गई। तो ये जो लेयरिंग हो रही है इसके कारण सन आपका कहाँ है, यहाँ है, ठीक है। अब सन यहाँ है और उसके आसपास क्या है, एयर है। तो एयर में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ये जो ऑक्सीजन है ये यहाँ तक पहुँच ही नहीं पा रही है। क्यों नहीं पहुँच पा रही है? मतलब कि डेड बॉडीज तक नहीं पहुँच पा रही है। क्यों नहीं पहुँच पा रही है ऑक्सीजन? क्योंकि उसके ऊपर मिट्टी की कवरिंग है, है ना। अगर ये डेड बॉडी से इसके ऊपर अगर मैं अगर मिट्टी की एक कवरिंग बना दूं तो जो एटमॉस्फेरिक एयर में ऑक्सीजन होगी क्या वो इन डेड बॉडीज तक पहुंच पाएगी? नहीं पहुंच पाएगी। क्यों? क्योंकि मिट्टी की एक लेयर आ चुकी है ना। तो मिट्टी की लेयर क्या कर रही है, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को डेड बॉडीज तक पहुंचने नहीं दे रही है। और अगर ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी इसका मतलब क्या होगा कि डिकम्पोजिशन कंप्लीट नहीं होगा। हमारे जो डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, उनको ऑक्सीजन चाहिए होती है डिकम्पोजिशन की प्रोसेस के लिए।
इसलिए मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि डिकम्पोजिशन की जो प्रोसेस है वो बोलने में जितनी या सुनने में जितनी आसान और सिंपल और, अ, you know fast लगती है उतनी एक्चुअली होती नहीं है, काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होती है। तो हमारे डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को भी ऑक्सीजन चाहिए होती है डेड बॉडीज़ को डिकम्पोज करने के लिए। अब एग्जैक्टली यहाँ पे हुआ क्या, क्योंकि यहाँ पे डेड बॉडीज़ के ऊपर मिट्टी की लेयर बनती जा रही है, बनती जा रही है, बनती जा रही है, जिसके कारण ये मिट्टी की जो लेयर है ये डेड बॉडीज़ और एटमॉस्फेरिक एयर में जो ऑक्सीजन है उनके बीच के कांटेक्ट को ये तोड़ देती हैं, जिसके कारण डेड बॉडी की जो लेयर्स है वहाँ तक ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाती है। और अगर ऑक्सीजन नहीं पहुँचेगी तो डिकम्पोजिशन आप बोल सकते हो कि कंप्लीट नहीं होगा। और अगर डेड बॉडीज़ का डिकम्पोजिशन कंप्लीट नहीं हुआ, इसका मतलब क्या कि कुछ ना कुछ पोर्शन तो रह जाएगा ना डेड बॉडीज़ का बिना डिकम्पोजिशन के, और इसी बचे हुए पोर्शन को हम क्या बोलते थे, डेड रिमेन्स बोलते थे। तो यहाँ पे हुआ क्या, हम बात कर रहे हैं 320 मिलियन ईयर्स अगो की, है ना। 320 मिलियन, अ, मिलियन, अ, 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले जो ऑर्गेनिजम्स हुआ करते थे, जो कि हमारे प्लेनेट पे एग्जिस्ट करते थे, उनकी डेथ हुई। डेथ के कारण डेड बॉडीज जो है मिट्टी में जाकर के, अ, आप बोल सकते हो कि, अ, बरी होती गई या मिलती गई, उनके ऊपर जो है सॉइल की लेयर चढ़ती गई, चढ़ती गई, चढ़ती गई, जिसके कारण, अ, डेड बॉडीज का जो कॉन्टैक्ट था ऑक्सीजन के साथ, एटमॉस्फेरिक एयर की ऑक्सीजन के साथ, वो टूट गया, प्रेशर बढ़ गया, टेम्परेचर बढ़ गया, ठीक है, जिसके कारण डेड बॉडीज का कंप्लीट डिकम्पोजिशन नहीं हो पाया। और ना, अ, आप बोल सकते हो कि कंप्लीट डिकम्पोजिशन ना होने के कारण कुछ पोर्शन रह गया उनकी डेड बॉडीज का, उस बचे हुए पोर्शन को हम कहते हैं डेड रिमेन्स। लेकिन ये जो डेड रिमेन्स है ये किसके हैं डेड रिमेन्स? ये डेड रिमेन्स हम बोलते हैं कि बहुत सालों पहले जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे उनके हैं डेड रिमेन्स। प्लस ये डेड रिमेन्स कैसे हैं, प्रिजर्व्ड हैं, बचे हुए हैं। प्लस हम बोलते हैं कि ये प्रेस्ड हैं, कंप्रेस्ड हैं। प्रेस्ड और कंप्रेस्ड का मतलब क्या है, देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, प्रेशर इंक्रीज हुआ था कि नहीं हुआ था, है ना। तो सपोज ये जो डेड बॉडी है, ये जो डेड बॉडी की लेयर है, ठीक है, इसमें जितनी भी डेड बॉडीज हैं इनका डिकम्पोजिशन नहीं हुआ, ठीक है, और बेसिकली कंप्लीट नहीं हुआ डिकम्पोजिशन, है ना। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि डेड रिमेन्स रह गए। अब इन डेड रिमेन्स के ऊपर क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पड़ा, काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हुआ, ठीक है। तो ये जो डेड रिमेन्स होते हैं, प्रिजर्व्ड डेड रिमेन्स या कंप्रेस्ड, डेड रिमेन्स, इन्हीं को हम क्या बोल देते हैं, फॉसिल्स बोल देते हैं। तो ये पूरी कहानी जो मैंने आपको समझाई है, सुनाई है, ये क्यों सुनाई है, ताकि आपको एक वर्ड का मतलब समझ में आए जो कि है फॉसिल्स, कि फॉसिल्स क्या होते हैं। बहुत समय पहले जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे उनके जो प्रिजर्व्ड डेड रिमेन्स हैं, है ना, जो कंप्रेस्ड डेड रिमेन्स हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं फॉसिल्स।
क्लियर हुई ये सारी बातें? एक बार फिर रिपीट कर देती हूँ कि हुआ क्या। जुरासिक पीरियड तो 150 मिलियन ईयर्स अगो पहले था, जिस समय डायनासोर्स एग्जिस्ट करते थे। हम बात कर रहे हैं उससे भी पहले की, यानी कि 320 मिलियन ईयर्स अगो की, जहाँ जब यहाँ का जो पीरियड है वो क्या कहलाता था, कार्बोनीफेरस पीरियड कहलाता था, कार्बोनीफेरस पीरियड कहलाता था। ठीक है, तो अब इस कार्बोनीफेरस पीरियड में हुआ क्या, प्लांट्स होते थे, ट्रीज होते थे, ऑर्गेनिजम्स भी होते थे, लेकिन काफ़ी सिंपल टाइप के होते थे, है ना। सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स इस समय पे रहते थे। इनकी डेथ हुई, डेथ होने के कारण डेड बॉडीज़ जो हैं वो आप बोलते हो कि अर्थ के सरफेस पे आ गई। फिर इसके ऊपर डेड बॉडीज़ की लेयर के ऊपर हम बोलते हैं कि सॉइल की एक लेयर आ गई। फिर से नए ऑर्गेनिजम्स आए, फिर से नए प्लांट्स आए, उनकी भी डेथ हुई, वो भी कहाँ आ गए, अर्थ के सरफेस पे आ गए, है ना। उनके ऊपर फिर से एक सॉइल की लेयर आ गई। फिर ये प्रोसेस चलती रही, चलती रही, चलती रही, ऑर्गेनिजम्स और प्लांट्स और ट्रीज़ की डेथ होती रही और वो मिट्टी में आकर के मिलते गए, मिट्टी की लेयर जो है ना उन पे चढ़ती गई, चढ़ती गई, चढ़ती गई। कई सालों तक ये प्रोसेस होती ही रही, जिसके कारण हुआ क्या कि ये जो डेड बॉडीज़ थी ये अर्थ के सरफेस के काफ़ी नीचे चली गई। आप खुद ही सोचो ना, मिट्टी किसी के ऊपर चढ़ती जा रही है, चढ़ती जा रही है, चढ़ती जा रही है, तो वो चीज़ अल्टीमेटली अर्थ सरफेस के नीचे चली जाएगी ना। तो जो जितनी भी डेड बॉडीज़ थी ये, ये अर्थ सरफेस के नीचे चली गई और सॉइल की जो लेयर्स बनती जा रही थी, इन सॉइल की लेयर्स के कारण हुआ क्या, जो एटमॉस्फेरिक एयर में जो ऑक्सीजन थी उस ऑक्सीजन का जो कांटेक्ट है इन डेड बॉडीज से वो टूट गया, जिसके कारण जो डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थे वो कंप्लीट डिकम्पोजिशन नहीं कर पाए। और क्योंकि सॉइल की इतनी सारी लेयर्स आ चुकी थी डेड बॉडीज़ के ऊपर, तो उनके ऊपर प्रेशर जो है बढ़ गया, टेम्परेचर जो है इंक्रीज हो गया। तो ये कंप्लीट डिकम्पोजिशन ना होने के कारण जो डेड रिमेन्स थे, ठीक है, जो डेड रिमेन्स थे उस ज़माने के ऑर्गेनिजम्स के, जो कि प्रिजर्व्ड थे, कंप्रेस्ड थे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है प्रेशर बढ़ रहा है तो कंप्रेशन भी होगा, है ना। तो उस ज़माने के ऑर्गेनिजम्स के जो डेड रिमेन्स थे, जो कि प्रिजर्व्ड थे, कंप्रेस्ड थे, उन्हीं को हम बोलते हैं क्या, फॉसिल्स। ठीक है, चलो तो इन फॉसिल फ्यूल्स में से फॉसिल जो वर्ड है उसका मतलब तो हमें समझ में आ गया। अब बारी आती है फ्यूल्स वर्ड को समझने की। फ्यूल क्या होता है भाई? कोई भी ऐसा सब्सटेंस, पहले भी मैंने आपको बताया कि कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको, उसे हम बोल देते हैं क्या, फॉसिल फ्यूल्स। ठीक है, तो आप सॉरी उसको हम बोल देते हैं फ्यूल्स। तो यहाँ पे हमने फ्यूल्स का मतलब समझ लिया, फॉसिल का मतलब समझ लिया। अब एक काम करते हैं, दोनों वर्ड्स को आपस में जोड़ देते हैं। अब हम आ, फॉसिल फ्यूल्स का जो पूरा मीनिंग है वो समझने की कोशिश करते हैं। फॉसिल्स का समझ में आया ना कि हमारे पास जो फॉसिल्स आए हैं, अब हम क्या करेंगे, उनसे एनर्जी डिराइव करने की कोशिश करेंगे। क्या मैंने बोला कि आपको फॉसिल्स का मतलब समझ में आया? अभी जो फॉसिल्स है ना, उन्हीं से अगर हम एनर्जी डिराइव करें तो वो क्या बन जाएंगे, वो फ्यूल्स बन जाएंगे। और क्योंकि अ, ये एनर्जी कहाँ से मिल रही है, फॉसिल से मिल रही है, इसलिए वो क्या कहलाएंगे, फॉसिल फ्यूल्स। फ्यूल्स का मतलब क्या है, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको। यहाँ पे हमारे पास क्या है, हमारे पास है फॉसिल्स, तो हम फॉसिल से क्या कर रहे हैं, एनर्जी डिराइव कर रहे हैं, इसीलिए हम क्या बोल देते हैं, इनको फॉसिल फ्यूल्स बोल देते हैं। अब सवाल ये है कि मैम फॉसिल फ्यूल से हम एनर्जी को कैसे डिराइव कर सकते हैं? तो याद करो मैंने आपको बताया है ना कि ये जो डेड बॉडीज़ होती हैं, ये जो, जो डेड रिमेन्स होते हैं, इनके पास क्या होता है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर होता है, है ना। जो भी ऑर्गेनिज्म की जो डेड बॉडी होती है उसमें कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर होता है। डीकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आकर के इन कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर को सिंपल ऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो सिंपल ऑर्गेनिक मैटर बचा हुआ है ना फॉसिल्स में या डेड रिमेन्स में, इन्हीं इसी ऑर्गेनिक मैटर से जो है हम एनर्जी डिराइव करते हैं। ऑर्गेनिक मैटर क्या होता है, basically compounds of carbon and hydrogen. तो ये जो हमारे पास फॉसिल्स आए हैं, ये जो उस ज़माने में ऑर्गेनिजम्स जो एग्जिस्ट करते थे उनके जो डेड रिमेन्स हैं, प्रिजर्व्ड कंप्रेस्ड डेड रिमेन्स, इन्हीं डेड रिमेन्स के अंदर क्या होते हैं, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है। और इन्हीं बेसिकली फॉसिल्स को जब हम जलाते हैं, जब हम बर्न करते हैं तो एनर्जी डिराइव कर पाते हैं हम। क्या आप इस चीज़ को समझ पाए कि इस ज़माने में एग्जिस्ट करने वाले ऑर्गेनिजम्स के जो डेड रिमेन्स हैं, उन डेड रिमेन्स के अंदर होते हैं ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन। तो जब हम इन डेड रिमेन्स को जलाते हैं, बर्न करते हैं, तो ये इन डेड रिमेन्स के अंदर जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स जलते हैं और जिनके जलने के कारण एनर्जी जो है ना मिलती है। तो फॉसिल्स मतलब कि यही इस ज़माने में एग्जिस्ट करने वाले ऑर्गेनिजम्स के डेड रिमेन्स है ना। तो फॉसिल्स में फॉसिल्स के अंदर क्या होता है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन वगैरह, जिनको हम बर्न करते हैं तो हमें एनर्जी मिलती है। इसीलिए फॉसिल्स को जलाने पे हमें एनर्जी मिलती है और इसीलिए फॉसिल को हम फॉसिल फ्यूल्स भी बोलते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली फॉसिल से हमें क्या मिल रही है, एनर्जी मिल रही है। I hope ये पूरी स्टोरी आप सभी को समझ में आ रही होगी, ठीक है। अब बेसिकली अगर हम बात करेंगे फॉसिल फ्यूल्स की, ठीक है, तो 2018 में एक you know सर्वे किया गया था जिससे कि पता चला कि पूरे वर्ल्ड में, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में 2018 ईयर में जितना भी एनर्जी को जो है कंज्यूम किया गया उसमें से 80 से लेकर के 85% जो शेयर था वो किसका था? फॉसिल फ्यूल्स का था। भाई हम सबको पता है कि हम सब क्या करते हैं, एनर्जी कंज्यूम करते हैं किसी ना किसी फॉर्म में, है ना। तो 2018 में ये सर्वे किया गया था कि पूरे, पूरे विश्व में, है ना, पूरे वर्ल्ड में जितना भी एनर्जी कंज्यूम किया गया है उस एक साल में, उसमें से 85% किसका था शेयर? फॉसिल फ्यूल्स का था। यानी कि अगर वर्ल्ड में, अगर वर्ल्ड में हम बोलते हैं कि 100% एनर्जी प्रोड्यूस हुई, वर्ल्ड में हम बोल रहे हैं कि 2018 में 100% एनर्जी जो है ना प्रोड्यूस हुई, तो उसमें से 85% शेयर पता है किसका था? फॉसिल फ्यूल्स का ही था। यानी कि इन्हीं फॉसिल फ्यूल्स ने मिलकर एनर्जी प्रोड्यूस करी थी और इसी 85% एनर्जी को जो है पूरे विश्व ने एक साथ मिलकर जो है कंज्यूम किया 2018 ईयर में। तो आप समझ सकते हो कि फॉसिल फ्यूल्स हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट होते हैं और कितने ज़्यादा you know possible तरीक़ों से हम जो है इनको यूज़ कर सकते हैं। इतना क्लियर है आप सभी को? तो अब फॉसिल फ्यूल्स के कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। इस चैप्टर में हमको कोल के बारे में पढ़ना है, पेट्रोलियम के बारे में पढ़ना है और नेचुरल गैस के बारे में पढ़ना है। तो coal, petroleum and natural gas, ये तीनों ही तीनों क्या हैं? फॉसिल फ्यूल्स ही हैं। क्लियर है आप सभी को ये बात? तो अब मुझे लग रहा है कि कई बातें आपको समझ में अब तक आ गई होंगी। The natural fuels formed from the remains of dead organisms buried under the earth long ago are called fossil fuels. ठीक है, तो नेचुरल फ्यूल्स अगेन जिनको हमने नहीं बनाया है ना, इन फॉसिल फ्यूल्स को हमने नहीं बनाया है, ये प्रकृति ने अपने आप बना करके हमें दिए हैं। तो नेचुरल फ्यूल्स जो कि कैसे बने हैं, डेड ऑर्गेनिजम्स के रिमेन से बने हैं जो कि अर्थ के अंदर दफन हो गए थे बहुत समय पहले, उन्हीं को हम बोल देते हैं क्या, fossil fuels. Coal, petroleum and natural gas are fossil fuels as they were formed by the decomposition of the remains of prehistoric plants and animals या fossils buried under the earth long long ago, है ना। ये कैसे बने हैं? प्री हिस्टोरिक प्लांट्स, यानी कि बहुत वही कार्बोनिफेरस पीरियड वाला जो टाइम है उस समय प्री हिस्टोरिक प्लांट्स और एनिमल्स जो कि अर्थ के अंदर बहुत पहले जो है ना बरी हो गए थे, दफन हो गए थे, उनके ही रिमेन्स के डिकम्पोजिशन से हम बोलते हैं कि क्या बना है, हमारे फॉसिल फ्यूल्स बने हैं। फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं? एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, because once all the fossil fuels are used up they will never be come again. मतलब बेसिकली अगर ये एक बार जो है ना पूरे के पूरे एग्जॉस्ट हो गए तो ये कभी भी दोबारा नहीं आने वाले हैं। आप खुद ही सोचो कि आज के टाइम पे जो Coal And Petroleum हम यूज़ कर रहे हैं, ये Coal And Petroleum कहाँ से आया है? तो 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे उनके डेड रिमेन से coal and petroleum and natural gas बना है।
है कि नहीं? यानी कि इतने सालों पहले जो डेड रिमेन्स थे उनसे आज जाकर के जो कोल पेट्रोलियम हम यूज़ कर रहे हैं वो बना है। तो आप खुद ही सोचो कि आज के टाइम पे अगर Coal And Petroleum पूरा गायब हो गया और हमने सोचा कि चलो इसको फिर से जो है ना बनवाने की कोशिश करते हैं, अ, नेचर से, तो क्या आप इसको, अ, आने वाले एक या दो साल में Coal And Petroleum फिर से बना सकते हो? नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि उस ज़माने में जो, अ, 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले जो डेड रिमेन्स थे उनसे तो आज जा कर के हम Coal And Petroleum जो है ना बनवा पा रहे हैं। तो अगर हमें एक दो साल में और नया Coal And Petroleum बनवाना है तो इतने आसानी से तो बिल्कुल भी नहीं बनने वाला। ठीक है, तो ये सारी बातें I hope सबको समझ में आ रही होंगी। तो इसीलिए इनको हम क्या कहते हैं, एग्जॉस्टेबल, अ, नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। कहने को तो क्या है, Coal And Petroleum फिर से बन सकता है, लेकिन उसको बनने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं। इतना कौन बैठ के वेट करेगा भाई, एक ह्यूमन एज में तो ये इम्पॉसिबल है। तो फॉसिल फ्यूल्स के एग्जांपल्स क्या हैं, coal, oil, natural gas, uh, basically kerosene और प्रोपेन भी हम बोलते हैं कि, अ, कुछ, you know, uh, substitutes हैं या कुछ एलिमेंट्स हैं फ्यूल्स के जो कि हम यूज़ करते हैं। ठीक है, Fossil fuels were formed from the dead remains of living organisms, plants and animals buried under the earth millions of years ago. अब ये कैसे हुआ है, जो बातें मैंने आपको समझाई हैं वही सारी बातें यहाँ पे लिखी गई हैं, तो फटाफट से एक बार इनको हम रीड कर लेते हैं। The plants and animals which died millions of years ago were gradually buried deep in the earth and got covered with sediments like mud, sand, अ, और इसके कारण हम बोलते हैं कि एयर से जो उनका कांटेक्ट है वो टूट गया है ना, क्योंकि, अ, मरते गए मरते गए और उनके ऊपर मिट्टी की, धूल की, मड की, सैंड की जो है लेयर चढ़ती गई चढ़ती गई, जिसके कारण जो कांटेक्ट था उनका डेड बॉडीज़ का एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन से वो टूट गया। The chemical effects of heating, अब जो कि हुआ क्या कि, अ, ऑक्सीजन की एब्सेंस हो गई है ना, ऑक्सीजन की कमी हो गई, उसकी एब्सेंस हो गई, और मिट्टी और सैंड की, अ, लेयर्स के बीच में जो डेड बॉडीज़ हैं वो दबती गई, जिसके कारण उनके ऊपर प्रेशर भी बढ़ता गया और बेसिकली हीट भी बढ़ रही थी, टेम्परेचर भी बढ़ रहा था। The chemical effects of heat, pressure and bacteria converted the buried remains of plants and animals into fossil fuels like coal, petroleum and natural gas. तो बेसिकली हुआ क्या कि कई सालों तक जो है ये प्रोसेस चलती गई और जो डेड रिमेन्स थे, अ, ऑर्गेनिजम्स के, प्री हिस्टोरिक टाइम पे जो, अ, ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे, उनकी जो डेड रिमेन्स थे वो under pressure, under temperature, high temperature and high pressure in the absence of, अ, आप बोल सकते हो कि ऑक्सीजन, सर्टेन सब्सटेंसेस में जो है वो कन्वर्ट हो गए। ठीक है, और यही सब्सटेंसेस क्या कहलाए गए, अ, फॉसिल फ्यूल्स कहलाए गए।
ठीक है, जो डेड रिमेन्स जिसकी हम बात कर रहे हैं कि वो चीज़ें जो बच गई थी, है ना, ऑर्गेनिजम्स की डेथ के बाद जो चीज़ें बच गई थी उन्हीं को हम क्या कहते हैं, फॉसिल फ्यूल्स कहते हैं। वो चीज़ें जो बच गई थी under high pressure, temperature and by the action of bacteria वगैरह, उन वो बेसिकली कन्वर्ट हो गई सर्टेन सब्सटेंसेस में, और उन्हीं सर्टेन सब्सटेंसेस को हम क्या कहते हैं, coal, petroleum and natural gas कहते हैं। ठीक है, तो आज के सेशन में हमने ये सीखा कि फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, है ना। और बेसिकली अगर देखा जाए तो फॉसिल फ्यूल्स की you know variety भी बहुत ज़्यादा होती है। कैसे? फॉसिल फ्यूल्स हम बोलते हैं कि फॉसिल फ्यूल्स में कुछ वॉलेटाइल सब्सटेंसेस भी आते हैं जैसे कि हमारी नेचुरल गैस, है ना। कुछ हम बोलते हैं कि लिक्विड सब्सटेंसेस भी आते हैं जैसे कि हमारा पेट्रोलियम। कुछ नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंसेस भी आते हैं जैसे कि कोल, जिसमें कि हंड्रेड परसेंट क्या होता है, कार्बन वगैरह ही होता है। तो कुल मिलाकर के फॉसिल फ्यूल्स की जो आप बोल सकते हो कि वेराइटी है वो काफ़ी ज़्यादा है, जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो आज के सेशन में जो भी हमने बातें पढ़ी हैं उनका हम जल्दी से एक क्विक रिकैप ले लेते हैं ताकि जो भी चीज़ें हमने पढ़ी हैं वो एक साथ हमारे दिमाग में जो है अच्छे तरीके से जाकर के बैठ जाएँ। क्यों? क्योंकि अगले सेशन से हम कोल स्टार्ट करेंगे, देखेंगे कि कोल क्या होता है, कैसे बनता है और कोल के कौन-कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि हम आज की डेट में यूज़ करते हैं। तो हुआ क्या, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ऑर्गेनिजम्स की जब डेथ होती है तो उनकी डेड बॉडीज़ के ऊपर जो हमारे डिकम्पोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो जाकर के अपना एक्शन परफॉर्म करते हैं, जिसके कारण जो डेड बॉडीज़ के अंदर जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर होता है वो सिंपलर वंस में टूट करके मिट्टी में ही मिल जाता है। अब अगर कभी ऐसा हो कि डिकम्पोजिशन जो है ना आप बोल सकते हो कि कंप्लीट ना हुआ हो तो डेड बॉडीज़ का कुछ पोर्शन जो है रह जाएगा, है ना। डिकम्पोजिशन हुआ नहीं कंप्लीट, इसका मतलब क्या कि डेड बॉडीज़ का कुछ पोर्शन रह गया बिना डिकम्पोज डिकम्पोजिशन के, है ना। तो वो जो बचा हुआ पोर्शन होता है डेड बॉडीज़ का उसी को हम क्या बोल देते हैं, dead remains of those organisms. ठीक है, 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले कार्बोनीफेरस पीरियड था। उस समय हमारे प्लेनेट अर्थ पे प्लांट्स होते थे, एनिमल्स होते थे और सिंपल ऑर्गेनिजम्स होते थे, single celled single celled organisms, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनकी बॉडी में केवल एक ही सेल हुआ करते थे। ठीक है, तो कार्बोनीफेरस पीरियड में 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले कुछ इस तरीके के सिंपल ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे हमारे प्लेनेट अर्थ पे। अब हुआ क्या, ऑर्गेनिजम्स हैं, प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, तो कभी ना कभी तो इनकी डेथ होगी ही। डेथ डेथ होने के बाद में इन सभी की जो डेड बॉडीज़ है वो आप बोलते हो कि अर्थ के सरफेस पे आकर के गिर गई, है ना। फिर इन डेड बॉडीज़ के ऊपर सॉइल की एक लेयर आ गई, ठीक है। फिर क्या हुआ, और नए ऑर्गेनिजम्स आए, उनकी भी डेथ हुई, तो उनकी जो डेड बॉडीज़ हैं वो कहाँ आ गई, वो भी हम बोलते हैं कि अर्थ के सरफेस पे आ गई, उनके ऊपर भी सॉइल की एक लेयर जो है चढ़ गई। तो इस तरीके से ये जो प्रोसेस थी डेड ऑर्गेनिजम्स की जो बॉडी है वो अर्थ के सरफेस पे आना और उनके ऊपर सॉइल, मिट्टी या सैंड की लेयर्स का फॉर्म हो, फॉर्म हो जाना, ये जो प्रोसेस है वो चलती गई, चलती गई, चलती गई, चलती गई। अल्टीमेटली क्या हुआ कि डेड बॉडीज़ की के ऊपर सॉइल, मिट्टी और मड वगैरह की इतनी सारी लेयर्स आ गई कि जो डेड बॉडीज़ का कांटेक्ट था एटमॉस्फेरिक एयर की ऑक्सीजन के साथ वो जो है ख़त्म हो गया, ठीक है। और साथ ही साथ क्योंकि मिट्टी और मड वगैरह की इतनी सारी लेयर्स आ चुकी थी डेड बॉडीज़ के ऊपर कि प्रेशर जो है उन डेड बॉडीज़ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पड़ने लगा। अब क्योंकि ऑक्सीजन का कांटेक्ट डेड बॉडीज़ के साथ ख़त्म हो गया था, जिसके कारण उन डेड बॉडीज़ का जो डिकम्पोजिशन है वो कंप्लीट नहीं हुआ, यानी कि उन डेड बॉडीज़ का कुछ पोर्शन रह गया जिसका डिकम्पोजिशन नहीं हुआ हो पाया, और उस बचे हुए पोर्शन को हम क्या कहते हैं, डेड रिमेन्स कहते हैं। तो ये डेड रिमेन्स थे किसके? 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे उन ऑर्गेनिजम्स के डेड रिमेन्स थे, ठीक है। तो ये जो डेड रिमेन्स होते हैं ऑर्गेनिजम्स के, है ना, उस समय जो इतने सालों पहले 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे उनके जो डेड रिमेन्स हैं, जो कि प्रिजर्व्ड हैं, जो कि कंप्रेस्ड हैं, इन डेड रिमेन्स को ही हम क्या कहते हैं, फॉसिल्स कहते हैं। अब हुआ क्या, फ्यूल क्या होता है, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको। तो ये जो फॉसिल्स थे, है ना, ये फॉसिल्स हम बोलते हैं कि over a period of time, जैसे जैसे समय आगे बढ़ा तो अर्थ के सरफेस के अंदर ही, अर्थ के सरफेस के अंदर थे, है ना, तो अर्थ के सरफेस के अंदर ही due to high pressure and temperature, high heat के कारण ये जो फॉसिल्स थे ये सर्टेन सब्सटेंसेस में चेंज हो गए। सर्टेन सब्सटेंसेस मतलब क्या, कोल में, पेट्रोलियम में और नेचुरल गैस में। और इन्हीं कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस को फिर हम क्या करते हैं, यूटिलाइज करते हैं एनर्जी के प्रोडक्शन में, है ना। तो coal, petroleum and natural gas ये सब क्या हो गए, हमारे फ्यूल्स हो गए। लेकिन ये फ्यूल्स आखिर आए कैसे, कहाँ से बने, तो ये बने थे फॉसिल से। फॉसिल मतलब क्या कि 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले कार्बोनिफेरस पीरियड में जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट करते थे उन ऑर्गेनिजम्स के प्रिजर्व्ड, आप बोल सकते हो कि डेड रिमेन्स को हम कहते हैं फॉसिल्स। और इन्हीं फॉसिल से कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस वगैरह बने हैं, ये फ्यूल्स हैं। तो ये फ्यूल्स किससे बने हैं, फॉसिल से, इसीलिए इनको हम बोलते हैं फॉसिल फ्यूल्स। बेसिकली ये जो डेड रिमेन्स होते हैं, प्रिजर्व्ड डेड रिमेन्स, इनमें हम बोलते हैं कि होते हैं ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, है ना। ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स मतलब क्या, जिसमें कि कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है। अब कार्बन हाइड्रोजन हम ऑलरेडी पता है हमें क्या होते हैं, क्योंकि हम मेटल्स एंड नॉन मेटल्स वाला चैप्टर ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ये जो आप समझ सकते हो कि जो प्रिजर्व्ड हमारे जो डेड रिमेन्स थे, यानी कि जो फॉसिल्स थे, उनके पास थे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स। इन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में क्या था, कार्बन है और हाइड्रोजन है। तो जब इन फॉसिल्स को बर्न किया गया, है ना, तो उससे क्या हुई, एनर्जी डिराइव हुई। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस हमारे लिए फ्यूल क्यों है, क्योंकि ये इसलिए फ्यूल है क्योंकि इनको जलाने पर क्या होता है, इनको जलाने पर हम बोलते हैं कि एनर्जी डिराइव कर पाते हैं हम।
ये एनर्जी इनमें कहाँ से आई? बेसिकली अगर आप बोल रहे हो कि कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस को जलाने पे क्या मिल रही है, एनर्जी मिल रही है, तो एनर्जी क्यों मिल रही है? क्योंकि इनके पास ऑर्गेनिक मैटर है। ये ऑर्गेनिक मैटर कहाँ से आया? ये ऑर्गेनिक मैटर आया था फॉसिल से। फॉसिल मतलब क्या? डेड रिमेन्स, है ना। तो डेड रिमेन्स के पास ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स थे, कार्बन हाइड्रोजन थी, और फॉसिल से ही क्या बने हैं? Coal, petroleum and natural gas, जिसके कारण उनके पास भी क्या है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, कार्बन है, हाइड्रोजन है। तो जब आप इनको जलाते हो तो एनर्जी जो है ना आपको मिल जाती है। तो ये पूरी लिंक समझने की कोशिश करो कि डेड रिमेन्स के पास भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, कार्बन है, हाइड्रोजन है। इन्हीं डेड रिमेन्स से over a period of time क्या बन गए हैं, सर्टेन सब्सटेंसेस बन गए हैं, coal, petroleum and natural gas बन गए हैं under high temperature and high pressure. तो इन कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के पास भी क्या है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, ऑर्गेनिक मैटर है, जिसके कारण जब आप इनको जलाते हो तो एनर्जी जो है रिलीज होती है। ठीक है, ये पूरा लिंक आई होप सभी को समझ में आ गया होगा। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। फॉसिल्स क्या होते हैं, फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, दोनों ही चीज़ें हमने समझने की कोशिश करी हैं। फॉसिल फ्यूल्स का हमारी लाइफ में एक बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेजर जो एनर्जी का प्रोडक्शन जो होता है हमारे प्लेनेट अर्थ पर, वो किससे होता है, फॉसिल फ्यूल्स से ही होता है। और हम ह्यूमन बीइंग्स अपनी वेरियस एक्टिविटीज़ में फॉसिल फ्यूल्स को बहुत ज़्यादा जो है ना यूटिलाइज़ कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी को बनाने के लिए, फैक्ट्रीज़ और मशीनरीज़ वगैरह को चलाने के लिए, अपने ऑटोमोबाइल्स को चलाने के लिए, है ना, कई तरीके से हम फॉसिल फ्यूल्स को ह्यूमन एक्टिविटीज़ में यूटिलाइज़ कर रहे हैं। और इसकी वजह से जो फॉसिल फ्यूल्स हैं वो बहुत तेज़ी के साथ क्या हो रहे हैं, यूज़ होते जा रहे हैं, जिसके कारण उनकी जो क्वांटिटी है प्लेनेट अर्थ पे वो बहुत तेज़ी के साथ कम हो रही है। तो इसीलिए बोला जाता है कि अब एक ऐसी स्टेज आ गई है कि अगर अभी भी फॉसिल फ्यूल्स को ध्यान से यूज़ नहीं किया गया तो आगे आने वाली जो पीढ़ी है उसको ये फॉसिल फ्यूल्स मिलेंगे ही नहीं, देखने को ही नहीं मिलेंगे, तो यूज़ करना तो बहुत दूर की बात है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में हम डिस्कस करेंगे कोल कि कोल क्या होता है, कैसे बनता है, कैसे यूटिलाइज होता है, कोल के क्या प्रोडक्ट्स होते हैं, ये सारी बातें हम करेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम, उसे आप विजिट कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे प्रॉपरली प्लेलिस्ट में अरेंज्ड, साथ ही साथ सभी टॉपिक्स के वहाँ पे आपको होंगे नोट्स भी available. So do visit our official website magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.